Hey. Hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching New Indian Era. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस प्यारे से लेक्चर की। तो आज हमारा लेक्चर नंबर फोर है और आज हम पढ़ेंगे chapter number eleven, enhancement of food production, class twelfth biology by New Indian Era. तो आज आप लोग को एक छोटी सी और प्यारी सी एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि गाइस बस आप अपने पढ़ाई में ध्यान देते रहो और बढ़िया मस्त तरीके से मेहनत करोगे, लाइफ में बहुत ज़्यादा आगे जाओगे, ठीक है। चलो, और यस अजय सर का lecture from Sunday he will start, don't worry. तो सर कैसा अभी एकादशी था तो उपवास वगैरह था, सर ने मुझे बताया, तो उनका भी सेशन बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। वैसे भी मुस्तफ़ा सर के सारे चैप्टर तो हो ही गए हैं, बस चार चैप्टर बाकी है जो कि हम इस नवंबर मंथ में ख़त्म कर देंगे। मेरा भी करीबन नौ से दस चैप्टर BIOLOGY का हो जाएगा at the end of November, बचेंगे चार चैप्टर, वो हम दस दिन में ख़त्म कर देंगे लास्ट के टाइम पर। थोड़ा एक्स्ट्रा लेक्चर मुझे लेना पड़ेगा जिससे कि सारी चीज़ें कवर हो जाएँ फटाफट, ठीक है। तो welcome Shiv Kumar, welcome Amar, welcome फिल्मी एरा। यस यार, क्लास इलेवेंथ के ऊपर मैं वर्क कर रहा हूँ, बट क्या करूँ, मेरे ये लेफ्ट साइड में बहुत पेन है तो मैं सुबह उठ नहीं पाता हूँ, बहुत ज़्यादा वाला पेन होता है। फिर मैं एक एक्सरसाइज करता हूँ, देन जाके थोड़ा सा मुझे अच्छा लगता है, देन फिर चीज़ें आगे स्टार्ट होती हैं। तो यार वेलकम बैक अगेन। चलो ठीक है, शुरुआत करते हैं फिर आज के इस प्यारे से लेक्चर को। हाँ यार विश्वजीत, डोंट वरी। विश्वजीत कह रहे हैं कि CHEMISTRY की फ्लो जो प्ले लिस्ट है वो बना दो, तो मैं बना दूंगा, टेंशन मत लो यार। पेन मेरा जो अभी लेफ्ट साइड का हो रहा है किडनी के पास का, वो अभी भी गया नहीं है, वो पेन हमेशा लग रहा है होते ही रहेगा, पता नहीं क्यों हो रहा है। मैं अगर आज भी हुआ तो मैं फिर कल पक्का डॉक्टर के पास जाऊंगा। मैं अभी डॉक्टर के पास गया नहीं, मैंने सोनोग्राफी करवाई है। जब मैंने सोनोग्राफी करवाई तो उसमें कुछ निकला ही नहीं, तो फिर मैं देखता हूँ कि क्या होगा, ठीक है। और हाँ, एक बात और बता दूँ बच्चों की <coughs> एक बात और बता दूँ कि आज सात बजे का लेक्चर हर एक इंसान को ज्वाइन करना है। आज सात बजे का हर बच्चे को लेक्चर ज्वाइन करना है, सात बजे का। आप सबको पता होगा कि सात बजे आज हम most important questions and most important diagram के ऊपर वर्क करने वाले हैं, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से। अरे भाई किडनी खराब नहीं है, बोल रहा है किडनी खराब हो गई। <laughs> अरे मस्कुलर पेन है, मसल्स, मतलब ये जो पेन हो रहा है यार, अब मैं क्या, मुझे थोड़ी पता है किडनी खराब हो गई क्या हो गया, बस पेन हो रहा है। पेन हो रहा है इसका मतलब ये नहीं कि किडनी खराब हो गई है, बोल रहा है किडनी खराब हो गई। <laughs> कुछ भी मनाते भगवान लोग। चलो ठीक है, सो खराब ऐसा कुछ नहीं हुआ है, बस पेन है। पेन का मतलब थोड़ी होता है, अब हड्डी में पेन है तो इसका मतलब थोड़ी हड्डी खराब हो गई है। तुमको सर में पेन हो रहा है इसका मतलब थोड़ी कि तुम्हारा सर खराब हो गया, तो ध्यान रखो अच्छे से। चलो <laughs> समवन, एक लड़की कह रही है भैया किडनी में हार्ट अटैक आ गया, वाह क्या बात है, ये तो सुपर BIOLOGY की बंदी है, इनसे तो पक्का नीट क्रैक होगा, ये तो पक्का नीट क्रैक करेंगे। इस ईयर के एमबीबीएस के वर्ल्ड नंबर वन का खिताब इन्हीं के पास जाएगा, इन्हीं के पास जाएगा पक्का। <laughs> वर्ल्ड नंबर वन का जो खिताब है वो इन्हीं के पास जाएगा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट इन्हीं के पास जाएगा। चलो तो अब चलें यार, शुरुआत करते हैं। <laughs> किडनी में हार्ट अटैक मार दिया। <laughs> तो let's begin with the topic. तो गाइस यस, चलो शुरू करते हैं फिर। तो आज हमारा लेक्चर नंबर फोर है uses of microbes, score 95 plus in biology. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस प्यारे से लेक्चर की। तो आज हम सबसे पहले देखेंगे what is the meaning of sericulture. I think मैं आपको पेज नंबर बता दूं जल्दी से, जस्ट वेट अ सेकेंड, एक सेकंड, एक सेकंड तो हो भी गए रहेंगे, मैंने वेट अ सेकंड बोल दिया, wait a minute. Page number, page number किधर है तू? अरे ओ पेज नंबर, हम तेरी राह देखते हैं। तो हमने फिशरीज पढ़ लिया था, जहां पे हमने देखा था कि मछलियों को कैसे अच्छे से पाल सकते हैं। फिर हमने <coughs> फिशरीज के बाद अब हमें देखना है सेरीकल्चर के बारे में। तो now we are going to study all about sericulture. Then उसके बाद हम जाके देखेंगे लैक कल्चर के बारे में। चलो समझते हैं फटाफट कि ये सेरीकल्चर होता क्या है। तो सबको पता है कि दुनिया में हर एक इंसान को कॉटन के कपड़े पहनने बहुत अच्छे लगते हैं, कॉटन के कपड़े पहनना बहुत अच्छे लगते हैं। तो सेरीकल्चरिंग, कल्चर का मतलब होता है किसी चीज को ग्रो करना या खुद को ग्रो करना। मैं यहाँ पे किसी रिलीजियस बेस्ड कल्चर की बात नहीं करूंगा। कल्चर इन द सेंस कि तुम किसी चीज को इंक्रीज कर रहे हो, ग्रो करा रहे हो, ऐसा। सेरी मीन्स सिल्क वर्म, मतलब सिल्क वर्म से या सिल्क की बात कर रहा हूं मैं। तो यहाँ पे एग्जैक्टली टोटली जूलॉजी से रिलेटेड है। जूलॉजी में हम एनिमल्स की बात करते हैं। तो sericulture is the branch of zoology. आपने क्लास नाइन्थ स्टैंडर्ड के अंदर भी सेरीकल्चर को पढ़ा है और सेम चीज आज आपके ट्वेल्थ में भी आ गई। तो सिल्क प्रोडक्शन में सेरीकल्चरिंग हेल्प करती है। इसकी भी फार्मिंग होती है सेरीकल्चर की, जिससे कि साइंटिफिक नॉलेज के हिसाब से इसका डेवलपमेंट और इसका रियरिंग होता है। ध्यान रखो अच्छे से। बहुत से छोटे से एरिया में भी आप सेरीकल्चरिंग कर सकते हो, मतलब कि आप अपने सिल्क का प्रोडक्शन कर सकते हो, कॉटन का प्रोडक्शन कर सकते हो। बेसिकली इंडिया में बहुत ज्यादा सिल्क प्रोडक्शन होता है नॉर्थ साइड में, ठीक है। बहुत से सक्सेसफुल इंसान इस जॉब को करना चाहते हैं क्योंकि बहुत ही आसान जॉब है ये। बात करते हैं इसके क्वालिटी की, तो क्वालिटी जो होती है मलबरी नाम की सिल्क की क्वालिटी सबसे अच्छी होती है, इसीलिए इनके कपड़े भी जो बनते हैं बहुत महंगे आते हैं। आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे कॉटन के कपड़े होते हैं जो बहुत ज्यादा महंगे आते हैं, तो इसको आपको थोड़ा समझ के रखना है। ऐसे और भी जैसे कि Bombyx mori and tussar silk, Eri silk, ये सिल्क जो है बहुत ही इंफीरियर क्वालिटी की है, इनको कोई यूज ज्यादा नहीं करता है। मैं आप सबको बता दूं कि ये डिपेंड करता है एक सिल्क वर्म, जिसे आप ककून का नाम कह सकते हो। आपने ककून का नाम सुना होगा। ककून एक ऐसा इंसेक्ट है या वर्म है जिसकी मदद से, इसे हम सिल्क वर्म भी कहते हैं, इसी की मदद से हमारे लाइफ में ये सिल्क का प्रोडक्शन होता है, लार्वल फीड होता है। कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसका साइकिल है, लाइफ साइकिल है। आप देख सकते हो जो ककून होता है, ककून, तो इसकी शुरुआत इसके लार्वे से होती है। ध्यान देना जरा अच्छे से, जो लार्वा है, फिर लार्वे एग्जैक्टली जो होती है इसका डेवलपमेंट होता है इन छोटे छोटे एग्स का। यहाँ देखो पत्तियों के ऊपर जब इन छोटे छोटे एग्स का डेवलपमेंट होता है, फिर ये डॉर्सल हॉर्न एंड ऑल इसका पूरा बॉडी क्रिएट होता है। इसके हेड से यहाँ पे कुछ चीजें निकलती हैं, फिर यहाँ पे एडल्ट फीमेल में वो कन्वर्ट होता है वो ककून, और ककून जब बाहर निकलता है तब जाके वो अच्छा खासा कॉटन या जो भी आ, नहीं का सिल्क होती है उसको प्रोड्यूस करता है। ठीक है, बेसिकली जो ये पत्तियां हैं ये मलबरी की पत्तियां हैं, इन्हीं के थ्रू ये पूरा प्रोडक्शन अच्छे से होता है। तो ये सेरीकल्चरिंग भी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है।
चलो बात करते हैं लैक कल्चर की। आपने लाख का नाम सुना होगा, lakh lakh. I am not talking about rupees in lakh, मैं एक लाख रुपए दो लाख रुपए की बात नहीं कर रहा। हाँ रेशम, परफेक्टली अक्षय कृषि पुत्र, रेशम की बात कर रहा था अभी तक मैं। अब मैं बात करने वाला हूं लैक कल्चर की। Lac in the sense, in the sense ये नहीं कि एक लाख रुपए दो लाख रुपए, it is totally about lac. एक चीज होती है, आप कितने बच्चे गांव में रहते होंगे, उन्होंने देखा होगा, देखो बच्चों पेड़ों के ऊपर उनका वेस्ट मटेरियल नहीं क्या, वो चिपचिपा सा पेड़ों के ऊपर वो गाद जैसे समथिंग कुछ तो लगा होता है रेड कलर में, आपने आपके भाषा में उसको क्या कहते होंगे I don't know. आप गांव में जाओगे पेड़ में नहीं क्या वो हल्का सा रेडिश कलर का, रेड कलर का या एकदम व्हाइट कलर का, उसको तुम क्या कहते हो, उसे लैक कहते हैं। एग्जैक्टली चीजें जो होती हैं वो, वो भी मतलब ढिंक चिंक जा जे पण तुम्ही म्हणतात <laughs> तो वो भी हमारे लाइफ में बहुत जरूरी है भाई। तो ये यहाँ पे बेसिकली ट्राइकार्डिया लक्का नाम के इस कीड़े से ये प्रोड्यूस होता है। ट्राइकार्डिया लक्का, इसका नाम याद रखो। ये कीड़े का नाम अगर भूल गए, जैसे कि वर्म प्रोडक्शन में सिल्क वर्म जो है और मलबरी का लीफ जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी तरह से लैक कल्चर के अंदर ट्राइकार्डिया, ट्राइकार्डिया लक्का, ये नाम याद रखना। ये बेसिकली डर्मल ग्लैंड के ऊपर से प्रोड्यूस करती है कुछ रेसिन को, और उसी रेसिन से लैक इंसेक्ट प्रोड्यूस होकर के हमको लैक देता है इस दुनिया के अंदर, ठीक है। इसका काम बहुत से प्लांट लाइक बेर, नहीं क्या बेर का पेड़ होता है गांव में, बेर, बोर, बोर तुम लोग उसको बोर कहते हो, नहीं क्या खट्टी होती है, खाते हो गांव में बेर, मीठी बेर। पीपल का पेड़, पलास का पत्ता होता है, कुसुम, बबूल एटसेट्रा, इन सब के ऊपर भी ये इंसेक्ट अपना काम करता है। आपने नाम सुना होगा शायद इन चीज का। बहुत आसान चैप्टर है बच्चों, बहुत आसान टॉपिक है, कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है। हमारे रियल लाइफ में जो आजू बाजू होता है उसी के रिलेटेड यहाँ पे चीजें दी हुई हैं। ये बहुत सारे लार्ज स्केल में ओवर इंडिया हर जगह प्रोड्यूस होता है, क्योंकि भारत देश में हर जगह बेर का पेड़, पीपल का पेड़, पलास का पत्ता, कुसुम, बबूल और ये सब ऐसे बहुत से प्लांट पाए जाते हैं। इससे मिनरल अल्कलाइन सब्सटेंसेस भी बहुत कुछ मिलते हैं। मैं आपसे बता दूं कि जो नेचुरल लैक होती है ये बहुत ही गंदी और कंटामिनेटेड होती है, क्योंकि देखो हम हमेशा सोचते हैं कि जो नेचुरल है वो बहुत अच्छी है, बट ऐसा नहीं होता। जो नेचुरल है वो खराब भी हो सकता है। तो जो लैक है, क्योंकि धूल मिट्टी सब इसी के ऊपर पड़ती है, दूसरे कौआ कबूतर कुछ भी आके उसी के ऊपर बैठ जाते हैं, है ना, तो ये कंटामिनेटेड होती है। इसीलिए जो आर्टिफिशियल है वो बहुत अच्छी होती है, उसी को यूज किया करो। वॉशिंग एंड फिल्टरिंग करने के बाद ही ये प्रॉपर साफ सुथरी हो जाती है। तो गा, मतलब गांव में जाओगे और पेड़ों से इसको निकाल करके लेके आओगे, फिर उसको साफ सुथरा करोगे तब अच्छा होगा। 85% ऑफ द टोटल लैक जो होती है पूरी दुनिया का वो इंडिया में प्रोड्यूस होती है, इस बात को ध्यान रखना। बाकी इसका जो काम है वो बैंगल्स में, टॉयज में, वुड वर्क, इंक, मिरर, इन सब में बहुत काम होता है। कुछ इस तरीके से इसकी लाइफ साइकिल है, कृपया करके आप इसकी लाइफ साइकिल पे प्रॉपर अच्छे से ध्यान दें, ठीक है। पूरा इसका लाइफ साइकिल है, अडल्ट मेल एग लाइंग, ये सब एग्जाम में थ्री मार्क्स को आ सकता है, डायग्राम बना देना एग्जाम में। चलो बात करते हैं अभी हम लोग Microbes के बारे में।
अब बच्चों मैं आपको एक बात बताऊं, जो होशियार लड़का होगा वो क्लास टेंथ का साइंस टू का चैप्टर नंबर सेवन अगर उसने इसको भी ध्यान से देख लिया, टेंथ साइंस टू चैप्टर सेवन अगर आपने पूरा ढंग से पढ़ लिया तो इसके बाद जो भी टॉपिक मैं पढ़ाने जा रहा हूं पेज नंबर 258 में दिया हुआ है माइक्रोब इन ह्यूमन वेलफेयर। सुन रहे हो सब बच्चे? Microbes in human welfare, microbes in human welfare, ये जो टॉपिक है तुम्हारे क्लास ट्वेल्थ पेज नंबर 258 में, तो उस टॉपिक के आगे जितना भी जितनी भी चीजें दी हुई हैं बहुत आसान चीजें हैं, कुछ भी समझाने जैसा नहीं है। टॉपिक को समझाना, इसमें कुछ होगा तभी ना मैं समझाऊंगा, तो कुछ भी समझाने जैसा नहीं है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं। Chapter number seven introduction to microbiology अगर आप पढ़ लेते हो तो आप हर एक चीज को अच्छे से समझ जाओगे और इसके बाद के सारे चैप्टर आपको अपने आप आ जाएंगे। जिस बच्चे ने साइंस टू को ध्यान से चैप्टर सेवन को पढ़ा होगा क्लास टेंथ में, चैप्टर सेवन साइंस टू का, उसको इसके बाद का एक एक टॉपिक अपने आप आएगा। मैं ऐसा नहीं कहता बच्चों कि चैप्टर सेवन में बेसिक था, नहीं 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 नहीं, <clears throat> पूरा चैप्टर सेवन ही उठा के डाल दिया है। वहां पे जो चैप्टर सेवन में दिया था ना, अरे मतलब अब आप ही बताओ, तुमको नहीं पता है कि दूध से दही कैसे बनता है? दूध में सेकर अपना लैक्टोबैसिलाई नाम की जो बैक्टीरिया होती है उसको डाल दोगे तो अपने आप दूध को कोआगुलेट कर देता है और दही बन जाता है। तो इसको फर्मेंटेशन का प्रोसेस कहते हैं। तो लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया है वो हेल्प करती है, तो ये माइक्रोब हुआ कि नहीं हुआ? वैसे ही योगर्ट प्रोडक्शन में हमने देखा था चैप्टर सेवन में वहां पर कि थर्मोफिलस नाम की एक बैक्टीरिया और दूसरी थी डेलब्रुकाई नाम की एक बैक्टीरिया, ठीक है, समझा कि नहीं समझा? तो डेलब्रुकाई और थर्मोफिलस का वन इज टू वन के रेशियो में यूज करते हैं, तब जाके योगर्ट का प्रोडक्शन हो जाता है। और तीसरी चीज, ऐसे ही एंटीबायोटिक्स के प्रोडक्शन में हमने देखा था कि किस तरीके से प्रोबायोटिक प्रोडक्शन में तो बहुत सी अच्छी अच्छी बैक्टीरिया भी यूज हुई थी। फिर उसके बाद हमने देखा था किस तरीके से एंटीबायोटिक ऑयल रिपेलिंग बैक्टीरिया, फिर बायो फर्टिलाइजर को बनाने में भी बहुत सी बैक्टीरिया का इस्तेमाल होता है, फर्मेंटेशन करने के लिए बहुत सी बैक्टीरिया का इस्तेमाल होता है, ठीक है, समझ रहे कि नहीं समझ रहे? और तो और एक जगह और वहां पे एक टॉपिक दिया था, vinegar production, vinegar production, bread production, cheese production, इन सब में भी बैक्टीरिया का इस्तेमाल होता है। तो बस यही तो पढ़ना है ना बच्चों कि microbes का हमारे दुनिया में क्या इस्तेमाल है, यही ये चैप्टर है। तो क्लास टेंथ का चैप्टर है सेम टू सेम।
ठीक है, तो बस यही चीज। चलो अब बताता हूं फटाफट। अब मैं इस टॉपिक को फटाफट कवर करूंगा, कोई भी ये मत कहना कि इतना फास्ट क्यों जा रहे हो, क्योंकि इतना चीजें पहले से आप जानते हो, बस मुझे इंट्रोडक्शन कराते चलना है, क्योंकि इसमें कुछ है ही नहीं समझाने जैसा। तो चलो बात करते हैं। तो बेसिकली Microbes का यूज बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, और बायोटेक्नोलॉजी के टॉपिक को आप class 12th के चैप्टर 12 में पढ़ोगे। अभी मतलब अगला चैप्टर यही होने वाला है। तो बायो ए भाई, ओ भाई,
Still on it.
अरे सिरी, ए सीरिया शांत हो जाओ, ज्यादा ना ही उड़ा हवा में। अब यहाँ देखो, तो बायो मेरे को डरा दिया यार, ये सिरी की आवाज जो है ये अचानक से बोली, मैं डर गया, ये क्या बोल रही है। <laughs> मैं कसम से डर गया, अचानक से कौन बोल पड़ा, क्योंकि मैं सिरी में लड़की की आवाज नहीं कर रखा हूं ना, वो लड़के की आवाज क्या हूं। ठीक है, अब लड़कियां, लड़कियों की आवाज तो मैं भी निकाल लेता हूं, वही बोलती हूँ, उनको कुछ आता है तो नहीं, मतलब ज़्यादा लड़कियां अच्छी हैं। मैं सोचता हूँ कि हवाई जहाज लड़के ने बनाया, मोटरसाइकिल लड़के ने बनाया, ट्रेन लड़के ने बनाया, दुनिया में जितनी भी किताबें हैं ज़्यादा से ज़्यादा लड़कों ने अब तक लिखी, तो ये लड़कियां 99.9% लाके आखिर करती क्या हैं, मुझे यही नहीं समझता है। तो कोई ना, अब अपन आगे बढ़ेंगे। तो बाजू में ये जैसे फोन बोला ना, तो ये लड़के की आवाज़ थी इसमें, तो मैं डर गया, भाई कौन मेरे पीछे से बोल रहा है। <laughs> चलो ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं। हाँ यार, मैं किसी को, मैं मजाक कर रहा हूँ यार, कोई सच में ऐसा बुरा मत मान लेना कि लड़कियों की रोस्टिंग कर रहा हूँ। लड़कियों की रोस्टिंग नहीं कर रहा हूँ, लड़कियाँ बहुत ही प्यारी क्यूट होती हैं। और क्या, और क्या, कितना अच्छा कह सकते हैं, बर्तन धोती हैं, खाना बनाती हैं, गोबर भी करती हैं, और मेकअप भी करती हैं, अच्छा दिखने के लिए मेकअप भी करती हैं, और बहुत कुछ करती हैं, पता नहीं क्या क्या करती हैं, उनको पता है। तो गुस्सा मत होना यार, मैं मजाक कर रहा हूँ यार, ऐसा लड़कियों की रिस्पेक्ट करना हमारा धर्म है। अब अगर कोई 5000 का मेकअप करके आए लड़की, और अगर हम उसको रिस्पेक्ट भी ना दें तो फिर क्या फ़ायदा उसके 5000 मेकअप की। तो एटलीस्ट उसके मेकअप की वैल्यू तो करना ज़रूरी है ना यार, तो थोड़ा समझा करो। चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो microbes in human welfare, biotechnology is the application of scientific and engineering principle for the processing of materials by biological agent to provide goods and services to human और ह्यूमन वेलफेयर। तो यही सेम टॉपिक जो भी मैंने पढ़ दिया, अब इसको मैं समझा के देता हूँ कॉन्सेप्ट को आपको। आ, कोई बुरा मत मानना यार, मैं मजाक कर रहा था, ऐसे थोड़ी है, मैं बॉयज़ को भी बहुत, उनकी भी टांग खींचता हूँ, टेंशन मत लो। चलो यहाँ देखो, तो क्या होता है एग्जैक्टली कि किसी एक ऐसे टेक्निक का इस्तेमाल करके, किसी इंजीनियरिंग प्रिंसिपल या किसी साइंटिफिक टेक्निक का इस्तेमाल करके हम इंसानों के लिए, हम ह्यूमन बीइंग के लिए कुछ ऐसी नई नई प्रोसेसिंग या मटेरियल का निर्माण करते हैं, बनाते हैं, जिसकी मदद से इंसान अच्छे से दुनिया में रह सकता है, अपनी जिंदगी को चला सकता है। इस प्रोसेस को हम बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं। इसको अगले चैप्टर में और अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। इनमें वैरायटी भी है, जैसे algae, fungi, bacteria, viruses, protozoa, nematodes, ये सब माइक्रोब, छोटे छोटे कीड़े जो हमें दिखाई नहीं देते, उनके नाम हैं। आपको पता है हमारा भारत देश आज से करीबन दस हजार साल पहले से बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते आ रहा है। अरे भाई, मिल्क से कर्ड बनाने का प्रोसेस कितने सालों से चल रहा है? हमारे भागवत गीता या महाभारत आप पढ़ोगे, श्री कृष्णा की लीलाएं पढ़ोगे तो कृष्ण भगवान खुद ही माखन चोर कहलाते थे। तो भाई कर्ड यानी दही, और दही से मक्खन बनता है। तो क्या उस जमाने में मक्खन ऐसे ही बन जाता था? मतलब पहले दूध को दही में बनाओ, फिर दही से उसका मक्खन बनाओ, फिर मक्खन से घी बनता है, तो तब जाके चीजें इतनी क्रिएट होती थी। तो आप समझ लो गाइस कि हमारे देश में पहले से ही बायोटेक्नोलॉजी कर चलते आ रही है। हमारे दुनिया में और भी food, health, industry, agriculture, medicine, bio control, इन सब में भी इसका, इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। इनमें energy, technology, industries, waste utilization, इन सब में भी इसका यूज करती हैं। चलो देखते हैं Microbes का ह्यूमन बीइंग में क्या-क्या यूज है। तो सबसे पहला यूज देखते हैं, आ जाओ, Microbes इन foodproduction. तो बच्चों हमारे दुनिया में ट्रेडिशनली <clears throat> 1970 तक और मॉडर्न आफ्टर 1970 हमने दुनिया में बहुत सी बैक्टीरिया का इस्तेमाल करके खाना बनाया है, जैसे कि इडली, सांबर, ढोकला, है ना, दुनिया भर की ऐसी चीजें आप यहां देख भी सकते हो, जैसे डोसा, ढोकला, इडली, ये सब के सब फर्मेंटेशन टेक्निक से होते हैं। तुम क्या करते हो, जो तुम्हारे घर में डफ होता है, यानी आटा, इडली बनाने वाला आटा, डोसा बनाने वाला आटे को डफ कहते हैं, तो उसको तुम लोग क्या करते हो, आज रात में उसकी पिसाई करके और रख देते हो, दिन रात भर वो सड़ता है, सड़ता इन द सेंस उसका फर्मेंटेशन होता है, और फिर सुबह सुबह बढ़िया अच्छे से उसके बना के खा लेते हो। तो क्या होता है कि black gram air borne leuconostoc bacteria and streptococcus species की जो बैक्टीरियाज हैं, ये क्या करती हैं, हमारे प्रॉपर फूड का फर्मेंटेशन कर देती हैं। तो ये भी हुआ बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। आगे बात करते हैं next, microbes as the source of food. तो दुनिया में सिंगल सेल प्रोटीन का नाम तो आपने सुना ही होगा। तो बहुत सारी बैक्टीरिया का इस्तेमाल करके हम लोग डायरेक्ट प्रोटीन का प्रोडक्शन भी करते हैं, और जिससे कि meat production, dairy farm production, इन सब में बहुत अच्छे से चीजें प्रोड्यूस होती हैं। हायर लेवल ऑफ फंगाई से बहुत सी फ्लैशी फ्रूटिंग बॉडीज, ये सब भी हम प्रोड्यूस कर पाते हैं। Vitamins, minerals, proteins, amino acids, ये हमको सब ज्यादा अमाउंट में मिलता है, ठीक है। मशरूम वगैरह को तुम डायरेक्टली एज अ फूड आज के वक्त में यूज कर पाते हो, वरना आपको पता भी नहीं होगा मशरूम जहरीला भी होता था, बट आज के टाइम पे मशरूम की सब्जियां लोग खाते हैं। तो ये सारी चीजें सब पॉसिबल हुआ है माइक्रोब की वजह से।
तीसरा पॉइंट है डेयरी प्रोडक्ट। अब डेयरी प्रोडक्ट में दुनिया जानती है लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया जिसका नाम है लैक्टोबैसिलाई, तो इसी की मदद से मिल्क से कर्ड बनता है। मैंने आपको पहले भी बता दिया, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया अगर किसी ने पूछा बता देना लैक्टोबैसिलाई। लैक्टोबैसिलाई की मदद से ही हमारा मिल्क से कर्ड बनता है, कर्ड मतलब दही। तो देखो लिखा भी है, Indian curd is prepared by inoculating milk with lactobacillus acidophilus, it also check growth of disease causing microbes. समझा? तो सोचो मतलब जिस माइक्रोब से बीमारी होती है, डिसीज होती है, उसको भी जानने में ये हमारी मदद करता है, और लैक्टोबैसिलस से ही हमारा दूध से दही बनता है। आगे बात करते हैं दूसरा पॉइंट, योगर्ट। योगर्ट का नाम कौन नहीं जानता? स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस, लैक्टोबैसिलस बुल्गारिकस क्यों यूज कर दिया भाई? डेलब्रुकाई लिख लो, एक बैक्टीरिया जो बचपन से हम पढ़ते जा रहे हैं वही लिखवा देता हूँ, इसका भी वही काम है, ये बुल्गारिस भी वही काम करती है बुल्गारिकस, बट डेलब्रुकाई भी वही काम करती है। तो ये लिख लेना क्योंकि ये टेंथ के साइंस में भी था, साइंस क्लास टेंथ चैप्टर सेवन में यही दिया हुआ है डेलब्रुकाई, बट इसने बुल्गारिकस बताया तो ये एक नया नाम है, तो इसको जिसको जो याद करना है कर लो, दोनों करेक्ट है, कोई मार्क्स नहीं काट सकता, ठीक है। तो योगर्ट प्रोडक्शन में ये दोनों बैक्टीरिया यूज होती है। हालांकि योगर्ट भी दही का दूसरा फॉर्म है, दही ही है वो, बस थोड़ा सा अलग होता है, उसमें ज्यादा प्रोटीन होता है। बटर मिल्क, तो बटर मिल्क बनाने के लिए भी दुनिया में बहुत सारी बैक्टीरिया का इस्तेमाल होता है, ये सब आप जानते हो, ज्यादा इसके बारे में टेंथ में भी नहीं दिया था, ठीक है। तो यह बात समझ के रखना। बात करते हैं चीज प्रोडक्शन की, तो चीज प्रोडक्शन में बहुत सारी बैक्टीरिया इस्तेमाल होती हैं, जैसे कि जैसे कि लैक्टोबैसिलस, नहीं मेरे पास नहीं है, लैक्टोबैसिलस लैक्टिस, लैक्टोबैसिलस क्रिमोरी, फिर उसके बाद और हाँ दो ही हैं, तो इनका इस्तेमाल कर सकते हो। और दो बैक्टीरिया का नाम यहां खुद दे दिया है, पेनिसिलियम रोकेफोर्टी, फिर उसके बाद कैमेम्बर्टी, ये भी बैक्टीरिया के नाम है। इनका नाम बहुत हार्ड है यार, क्योंकि टेंथ में भी बहुत है। और एक और लड़की, यहाँ पे लड़की का नाम तो नहीं है बट बहुत डेंजर बैक्टीरिया है, प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी, शर्मानी है, शर्माती है, शर्मानी है <laughs> ठीक है, तो इसका भी नाम याद कर लेना। इन चारों बैक्टीरिया का इस्तेमाल चीज प्रोडक्शन में हेल्प करता है। ये चीज के फ्लेवर देने में, उसके टेस्ट को बदलने में, इन सब में इसका इस्तेमाल बहुत ही अच्छे से होता है। तो ये चीज को भी आप लोग नाम अच्छे से याद कर लो, ठीक है। चलो क्लियर है, किसी को कोई डाउट है यहां तक? ध्यान रखना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट। अरे शेरवानी नहीं रे, लोकेश कहता है श्रीवल्ली, कहाँ की चाबी? नहीं चाबी, तो ये बात आप ध्यान रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Role of microbes in industrial production. अब अभी तक तो हमारे घर में किस तरह से माइक्रोब का इस्तेमाल होता था तो हमने चीजें की, अब हम देखेंगे कि हमारे इंडस्ट्री में माइक्रोब का क्या रोल है। तो सबसे पहला रोल तो अल्कोहल, दारू।
कि दारू बदनाम कर दी, नाम कर दी, तनर तेनारे तारे, ओ दारू बदनाम कर दी, नाम कर दी, तनर तेनारे तारे, हम्म, ओ, हम्म, ओ। <laughs> तो दारू बनाने में इसका काम है। ऑर्गेनिक एसिड, क्योंकि दारू से तो इंडिया की चार परसेंट जीडीपी ग्रोथ है भाई। ग्रोथ हार्मोन, एंजाइम, एंटीबायोटिक, इन सब में इसका काम होता है। दुनिया की जितनी भी दवाइयां हैं हर दवाई में अल्कोहल का इस्तेमाल है। बच्चों आज आपको मैं एक बात बताता हूं, जब हमारे भारत देश के अंदर आज से करीबन पांच से छह हजार साल पहले, कितने हजार साल पहले, पांच से छह हजार साल पहले महर्षि चरक नाम के एक इंसान हुआ करते थे, जिनको दवाइयों का ऋषि कहा जाता है, जिन्होंने आयुर्वेद का निर्माण किया था भारत देश में। तो महर्षि चरक ने जब अल्कोहल यानी कि जिसे हम आ, मदिरा कहते हैं, मदिरा, मदिरा मतलब कि दारू, तो ये बनाया था। इसका इस्तेमाल इन्होंने सिर्फ और सिर्फ हमारे छोटे बच्चों को निमोनिया से बचाने के लिए, निमोनिया से बचाने के लिए, और ठंडी का मौसम होता है ना तो ठंडी से बचने के लिए, मतलब कि अगर आप ठंडी के मौसम में जहां बहुत ठंडी होती है वहां पर अगर आप दारू का सिर्फ एक ढक्कन, एक ढक्कन अगर वहां पे डेली पी लेते हो तो आपको दवाई में कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको बढ़िया अच्छे से आपकी बॉडी काम करेगी। इवन निमोनिया जिस लड़के को हो जाती है उसको आप दारू का एक ढक्कन पिला दो, बहुत ही अच्छा उसका बॉडी काम करेगा। लेकिन हमारे दुनिया में जैसे ही दारू आई थोड़ा सा नफा चढ़ने लग गया तो लोगों ने फिर बॉटली का बॉटली गटकना शुरू कर दिया। तो ये एकदम गलत चीज हो गई, दारू का इस्तेमाल में ये एकदम गलत चीज हो गई, एकदम बॉटली का बॉटली सटकने लग गए लोग। <laughs> और ये सबसे डेंजरस चीज है, समझा। तो महर्षि चरक ने निर्माण किसी और दवाई के तौर पे किया था, लोगों ने इसका इस्तेमाल नशे के लिए करने लग गए। कबीर सिंह बन के पब्लिक आजकल घूम रही है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो production on an industrial scale required green growth microbes in very large vessels called fermenters, ये सबको पता ही है, कोई बड़ी बात नहीं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल करके, आपको पता है नासिक में अंगूर होते हैं और उन्हीं अंगूर का इस्तेमाल करके लोग दारू बनाते हैं। Next topic, production of alcoholic beverages. तो जो alcoholic and non alcoholic liquid produce होते हैं बहुत सारे इस दुनिया में, आपको पता है, जिससे कि जैसे कि चाय है, कॉफी, बियर, वाइन, आपने बियर और वाइन का नाम भी सुना ही होगा। तो दारू के दूसरे फॉर्म है, ये उसके बेवरेजेस से बनता है, ठीक है। हालांकि बियर से ज्यादा चढ़ेगी नहीं, बट इतनी जब ज्यादा तीन चार बॉटली गटक जाओगे तब तो पक्का चढ़ेगी। तो बेसिकली देखो यहां लिखा भी है कि हमारे वैदिक पीरियड में करीबन आज से पांच हजार से सात हजार साल पहले, मतलब आज से नौ सात से नौ हजार साल पहले हमारे दुनिया में दारू बनाई जाती थी। सोचो बच्चों, हमारे इंडिया में ये सब कुछ पहले से किया जाता था, लेकिन इसका इस्तेमाल लोग गलत करने लग गए और आज सब नशेड़ी बन के घूम रहे हैं। तो wine, beer, whisky, brandy, rum, क्या क्या दुनिया में दिया है भाई, कितने लोग ने इन सबको ट्राई किया है। मैं सुन रहा हूं कि राहुल इन सबको पी चुका है। चलो कोई ना यार, आगे बढ़ते हैं। नहीं है मेरे पास, नहीं जानता, पैदल जाओ। चलो आगे बढ़ते हैं। For this purpose the yeast Saccharomyces cerevisiae और एलिप्सॉइडिस, ये जो जिनको ब्रीवर्स यीस्ट भी कहते हैं, इन सब का इस्तेमाल इथेनॉल प्रोडक्शन एंड ऑल इन सब में किया जाने लगा। और ये सब दारू वीरू एकदम बढ़िया, एकदम देसी दारू, दारू सारू नहीं पीनी है भैया। <laughs> तो ये अल्कोहल का फर्मेंटर है, इसी के थ्रू दारू बनती है। कोई अगर कंपनी में गया होगा तो उसको मालूम होगा। आगे बात करते हैं प्रोडक्शन ऑफ ऑर्गेनिक एसिड। चलो बात करते हैं। तो जो अब ये थोड़ा आसान है, इसमें सीधा नाम बताना है, यहाँ से एमसीक्यू एग्जाम में आएगा और कुछ नहीं। तो बेसिकली ऑर्गेनिक एसिड्स बनाए जाते हैं, जैसे कि microbes are also used for the commercial, मतलब पैसा कमाने के लिए, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, दुकान रखने के लिए, बिजनेस चलाने के लिए भी इनका इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे ग्लूकोज, जिसे तुम ग्लूकोनिक एसिड भी कहते हो, इससे बहुत से एंड प्रोडक्ट जैसे पायरुवेट, इथेनॉल, ये सब बनते हैं। एग्जाम्पल के लिए बता दूं, सिट्रिक एसिड हमारी दुनिया में बहुत हेल्प करता है। सिट्रिक एसिड जैसे कि कोई ऑयली बर्तन होता है, तुम कहते हो ना कि विम बार लेके आओ, बर्तन की ऑयल छुटा देता है वो, तो ये सिट्रिक एसिड उसमें इस्तेमाल करते हैं, है ना, ऐसा। तो ये एस्परजिलस नाइजर से बनता है। ग्लूकोनिक एसिड भी एस्परजिलस नाइजर नाम की माइक्रोब से बनता है। Fumaric acid Rhizopus arrhizus, acetic acid जो विनेगर है ये एसिटोबैक्टर एसिटाई से बनता है। तो ये सब नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, तभी आपको समझ में आएगा, वरना नहीं समझेगा। नेक्स्ट है डी प्रोडक्शन ऑफ एंटीबायोटिक। तो जो एंटीबायोटिक्स होती है, ये एंटीबायोटिक प्रोबेबली बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है इंडस्ट्रियल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के फॉर्म में। मतलब आज के वक्त में भारत देश में जितनी भी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, ये सब के सब इंडस्ट्रियल Microbes के ऊपर डिपेंड करती हैं। मतलब ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो दवाइयां बनाने में काम करती हैं, जैसे कि दुनिया में कुछ इंपॉर्टेंट दवा बीमारी जैसे पेनिसिलिन, पेनिसिलिन एक ऐसी चीज है जो दवाइयां एंटीबायोटिक बनाने में मदद करती है। तो ये सब आपको थोड़ा सा नाम याद रखने पड़ेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। ऐसे इनके थेराप्यूटिक इंपॉर्टेंस, मतलब दवाई बनाने में ये बहुत ज्यादा इनके कामयाबी है, बहुत ही हेल्प करते हैं। बहुत से बैक्टीरिया, फंगाई, अलगी, ये सब भी स्मॉल अमाउंट में ग्रोथ को आगे बढ़ाने, कम करने में बहुत मदद करते हैं। मेडिसिन के तौर पर माइक्रोब का इस्तेमाल बहुत किया जा रहा है आज के वक्त में। जितनी भी ज्यादा से ज्यादा दवाई, अरे हमारी कोरोना की वैक्सीन भाई, कोरोना की वैक्सीन भी तो माइक्रोब की मदद से बनी थी, तो याद रखना। चलो आ जाओ, नाम गिना देता हूं, जैसे कि क्लोरोमाइसाटिन, क्लोरोमाइसाटिन जो है ये दवाई स्ट्रेप्ट स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुएले, इसको कैसे पढ़ोगे? वेनेजुएले, ले, एल ए ई को ले पढ़ने का, स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुएले। तो क्लोरोमाइसाटिन ये इसी बैक्टीरिया से बनता है। फिर इराइथ्रोमाइसिन स्ट्रेप्टोमाइसिस इराइथ्रस से बनता है। Penicillin penicillium, streptomycin Streptomyces griseus. अब सब आपको नाम याद करने पड़ेंगे, मेरे लिए नहीं है। बोलोगे हार्ड है तो मैं क्या करूं, अब हार्ड है तो इसमें मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। आपको ये नाम याद करने, यहां से कोई भी एग्जाम में एमसीक्यू आएगा आपको लिख के दिखाना पड़ेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रोडक्शन ऑफ एंजाइम, आप माइक्रोब की मदद से एंजाइम भी बना सकते हो। आज बताता हूं कैसे। दुनिया में जिंदा रहने के लिए जितने भी लिविंग बीइंग हैं ये एंजाइम का इस्तेमाल करते हैं अपने शरीर के मेटाबॉलिक रिएक्शन यानी खाना पचाने के लिए और एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के लिए, एनर्जी को ब्रेक करने के लिए, ये सब मेटाबॉलिक एक्टिविटीज करने के लिए एंजाइम चाहिए होता है। हमारे शरीर में बहुत से ऐसे रिएक्शन होते हैं जिनको बायो कैटलिस्ट की जरूरत है, मतलब एंजाइम की बहुत जरूरत होती है और जिसकी मदद से हमारे बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है। इससे हमारी बॉडी बहुत ही एफिशिएंटली काम करती है, मतलब अच्छे से काम कर पाती है। तो यार इसीलिए लार्ज क्वांटिटी में एंजाइम की भी जरूरत पड़ती है। इतना सारा एंजाइम कहां से आएगा? ये एंजाइम बनाने के लिए हमें बहुत पैसे देने पड़ते हैं, प्रेशर मेंटेन करो, टेम्परेचर मेंटेन करो, दुनियादारी करनी पड़ती है। इसके लिए माइक्रोब का इस्तेमाल करके फॉर एग्जांपल जैसे amylase, cellulase, protease, lipase, pectinase, streptokinase और ऐसे बहुत सारे एंजाइम्स जो हैं इनका हम लोग प्रोडक्शन कर सकते हैं with the help of microbes, और कम पैसे में हो जाता है। और हमारे शरीर में जैसे हम टैबलेट के थ्रू या किसी और चीज के थ्रू हम लोग जैसे ही इन एंजाइम को अंदर लेते हैं ये हमारे बॉडी में काम करना शुरू कर देते हैं। बात करते हैं कुछ एग्जांपल, जैसे सैक्रोमाइसिस सेरेवेसी एक ऐसा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिसकी मदद से हमारे शरीर में इन्वर्टेज नाम का एक एंजाइम बनता है। पेक्टिनेज जो है ये स्क्लेरोटोनिया लिबर्टिन इस एंजाइम मतलब इस माइक्रोब से बनता है। लिपेज तो लिपोलिटिका से बनता है जो टेंथ में भी दिया था। ट्राइकोडर्मा कोनिगी सेलुलोज इसी से बनता है, तो ये भी हमारे टेंथ में दिया था। ये दोनों टेंथ में दिए थे, ये भी, ये दोनों नहीं दिया था, ये दोनों नहीं दिया था, ये दोनों अभी नया है, ये दोनों टेंथ में भी था। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे बात करते हैं जिब्रेलिन प्रोडक्शन। अब जिब्रेलिन के बारे में आप बच्चों चैप्टर नंबर सेवन में देखोगे, ये एक हार्मोन है, प्लांट के ग्रोथ में हेल्प करता है। तो बात करते हैं ये, ये हेल्प कहां करता है। तो जिब्रेलिन एक ऐसा ग्रुप है हार्मोन्स का जो हमारे शरीर के हायर प्लांट्स में उनके स्टेम के इलोंगेशन यानी ग्रोथ में हेल्प करता है। 1938 में याबुटा एंड सुमिकी नाम के दो जापानी साइंटिस्टों ने जिब्रेला फुजिकुरी, ये जापानी भाषा है, जापानी भाषा आप थोड़ा सा इसको ऐसा अच्छे से याद कर लो, ठीक है। तो जिब्रेला फुजिकुरी <laughs> इस फंगस की मदद से इन्फेक्ट होने के बाद इन्होंने इस जिब्रेलिन का इस्तेमाल किया था ठीक होने के लिए। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के तौर पे बता दूं कि स्ट्रेप्टोकाइनेज एंजाइम जो टीपीए है ये बैक्टीरियम स्ट्रेप्टोकोकस स्पेसीज की हेल्प से यहां पे क्या हुआ, प्रोड्यूस हुआ था। ऐसे स्टैनिन्स जो है, स्टैंटिन्स ये प्रोड्यूस हुआ था मोनास्कस परप्यूरस, इसके मदद से प्रोड्यूस हुआ था। इससे ब्लड का जो कोलेस्ट्रॉल है उसको कम किया जा सकता है और इसमें ये मदद भी करता है। ब्लड कोलेस्ट्रॉल आपको पता होगा, जिससे फैट बैड जो ट्रांजिट फैट्स होते हैं, लिपिड्स होती है, उनको हटाने में मदद करता है। बात करते हैं microbes इन सीवेज ट्रीटमेंट। चलो अब आगे बढ़ते हैं। हाँ ये फुजीकुरी जो है ये पूरा वैसा ही है। <laughs> यस मित्तू आरती, बहुत ही आसान चैप्टर है ये, सब कुछ आपके चैप्टर सेवन में दिया हुआ है, सब कुछ आपके चैप्टर में दिया हुआ है, क्लास टेंथ में सब दिया हुआ है। आयुष उपाध्याय कहता है भैया मुझे लगा आप आज पढ़ाओगे नहीं तो मैं एक घंटा सोऊंगा। अरे यार ऐसा नहीं है, जब मैं मेहनत कर लेता हूँ तो मैं कर लेता हूँ, मतलब मेरा आज पेन हो रहा है स्टिल मैं लेक्चर ले रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ऐसा उठ नहीं पा रहा हूँ तभी भी मैं लेक्चर आज ले रहा हूँ। अगर मैं मान लो नहीं ले पाता तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बट मैं ले रहा हूँ तो ले ही लूँगा फिर। हाँ हाँ सिद्धांत गेमिंग कहता है कि सर BIOLOGY के मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ों की डायग्राम बनाओ, ठीक है। अरे भाई आज सात बजे है ना लेक्चर अपना अनअकैडमी में, फ्री लेक्चर है, जिसमें चैप्टर वन का most important question, most important diagram बताऊंगा। आप सब बच्चे उसको ज्वाइन जरूर करना क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ हाँ राजवर्धन, अल्कोहल हमारे बॉडी को क्लीन करने में करता हेल्प करता है, बहुत बढ़िया। चलो ठीक है आगे बढ़ें अभी, फटाफट सब बच्चे आ जाओ। साइंस गेमर कहता है आप मेरे इंस्टाग्राम में मेंशन बैक क्यों नहीं देते हो? क्यों दूँ, नहीं देना है मुझे। <laughs> ऐसा बोल रहा है जैसे क्यों नहीं देते हो। अब मुझे क्या पता कि तुम मुझे मेंशन करते हो, मैं देखता हूँ, मेरे पास इतना ही टाइम रहता है। हाँ मेरे पास टाइम रहेगा तो मैं डेफिनेटली तुम्हारी हेल्प करूँगा, टेंशन मत लो। अरे मैं अगर तुम्हें देखूँगा कि तुमने मुझे कहीं मेंशन किया है और मैं अगर देख लिया, क्योंकि मुझे देखने के लिए टाइम ही नहीं होता ना। कितने बच्चे मुझे मैसेज करते हैं, पचास हज़ार से अधिक बच्चों का मैसेज पड़ा इस वक्त इंस्टाग्राम में, तो अगर मैं देने लग गया तब तो फिर हो गया, तब मैं कहाँ पे दे पाऊँगा। अनअकैडमी की लिंक मैं कम्युनिटी पोस्ट में भी डाल दूंगा, टेंशन मत लो आप सब बच्चे। लेक्चर के बाद community post, Telegram, WhatsApp group, WhatsApp bro, WhatsApp bro, WhatsApp bro, बंद हो जाना ब्रो। अरे भाई एसी इतनी ठंडी हवा दे रहा है, बंद हो गया। चलो अब आगे का पढ़ाई करते हैं, सीवेज मैनेजमेंट आज ख़त्म कर देते हैं, बहुत ही आसान टॉपिक है। Microbes इन सीवेज ट्रीटमेंट, चलो फटाफट देखते हैं। तो ड्रेनेज के बारे में आप जानते रहोगे, साफ सफाई। Sewage is a matter carried off in drainage. Drainage मालूम है ना, जहां से सब गंदगी जाती है बाहर अंदर ऐसा। तो it is a municipal waste, नहीं क्या जो अपने शहरों में तुम रहते हो तो म्यूनसिपालिटी, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन पार्टी होती है। तो ये जो इंसानों का गंदा कचरा है ना, टट्टी बिट्टी, तुम लोग बहुत खाना खाते हो और फिर सुबह सुबह बहुत ज़्यादा निकालते हो, तो वो सब कुछ human excreta, household waste, dissolved organic matter, even pathogenic microbe, bacteria, virus, protozoa, nematode and microfungi, ये सबको एक एक गड्ढे में ले आके डाला जाता है, अपनी गवर्नमेंट करती है। गांव के लोग तो खेतों में ही कर लेते हैं, गांव में जाओगे तो खेतों में ही मलाई डाल देते, फलूदा विलूदा सब खेतों में डाल देते हैं। लेकिन शहर के लोग क्या करेंगे, तो शहर के लोगों का जो सब ये मलाई है ये सब एक गड्ढे में ले जाके गवर्नमेंट डालती है। महाराष्ट्र के मुंबई में तो यही होता है, ठीक है। और वहाँ पे जाके फिर उसका वो उसको फेंकते नहीं है। अरे भाई आप बोलोगे, जो बच्चा कहता है भैया मैं ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाऊँगा, मैं बता दूं बेटा तेरे टट्टी की भी कीमत है <laughs> जो तू हकता है उसकी भी कीमत है। किसी को बुरा नहीं लगना चाहिए यहाँ पे, बट बता दूं ये पूरा आठ हज़ार करोड़ का ये मार्केट है तुम्हारा वेस्ट मटेरियल, और इसका इस्तेमाल करके सीवेज बनाया जाता है और इस सीवेज को बाद में बेचते हैं लोग, जिससे कि एज अ बायो फर्टिलाइज़र ये यूज़ किया जा सके। सोचो, जिससे कि किसी भी सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ती है, सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ती है। क्या तुम्हें ये बात पता थी? As a bio fertiliser use करते हैं। जो तुम ये सब खाते हो ना, ये सब के लिए खाद होती है ना, जो खाद गांव में, वो सब भी करते हैं भाई। तुम्हें क्या पता अभी <laughs> यहाँ इंसान तुम्हारे वेस्ट को भी यूज़ कर लेता है, तुम बात करते हो बड़ी बड़ी, तुम बोलते हो मैं ज़िंदगी में कुछ कर नहीं सकता। अरे भाई सॉइल की फर्टिलिटी में इस सीवेज का इस्तेमाल करते हैं। गांव के लोग तो सीधा खेतों में ही निकाल देते हैं, बोलते हैं कि मेरा टट्टी भी किसी के खेत में जाना नहीं चाहिए, मैं मेरे खेत में ही करूँगा <laughs> क्योंकि मेरे खेत की <laughs> ओ my god, oh shit, sorry यार बहुत गंदा पेन कर दिया। तो सॉइल की फर्टिलिटी <laughs> में भी इसका इस्तेमाल होता है यार, ठीक है। तो गांव के लोग अपनी टट्टी भी कहीं नहीं जाने देते। चलो आगे बढ़ते हैं। मम्मी <laughs> यहाँ देखो, तो हॉस्पिटल का वेस्ट है, स्लॉटर हाउस पता है ना, स्लॉटर हाउस जहाँ कत्ल होता है। अब तुम लोग नॉनवेज इतना खाते हो तो कहीं से तो कट के आता होगा ना। अब क्या जो मछलियाँ हैं, जो मुर्गियाँ हैं, क्या उनका चोंच, उनका हड्डी भी खा जाते हो तुम? नहीं ना, तो उसको भी तो कहीं डालना होता है ना, फेंकना होता है। तो कत्ल खाने से, स्लॉटर, जब बकरे खाते हो, बकरे का बाल थोड़ी खाओगे, बकरे खाते हो अगर, तो क्या बकरे का बाल भी खा लोगे? तो उसका जो बाकी का बचा हुआ मटेरियल है, उस सारे मटेरियल को भी सीवेज में डालते हैं। समझा कि नहीं समझा क्या बोल रहा हूँ मैं? इस बात को ध्यान रखो अच्छे से। तो टिनरी है, फार्मास्यूटिकल वेस्ट है, यानी कि दवाइयाँ, दवाइयाँ कुछ खाते हो कुछ फेंक देते हो, ये सब का इस्तेमाल सीवेज में होता है। चलो बात करते हैं कैसे सीवेज का इस्तेमाल करते हैं। कॉम्पोजिशन की पहले बात करते हैं। तो सीवेज आखिर क्या क्या चीज़ कंसिस्ट करता है? तो हमारी दवाइयों का कचरा, हमारा वेस्ट मटेरियल, घर का खाना बच गया, वो सब सब कुछ सीवेज कंटेन करता है। तो 99.5% टू 99.9% तो पानी ही होता है, और 0.1 टू 0.5% इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक मैटर होता है, जो कि हमारा गंदगी होती है वो सब कुछ। एग्जाम्पल के लिए इसका इस्तेमाल basically textile, chemical, pharmaceutical, dairy, canning, brewing, meat packing, tannery, over oil refinery, meat industry, इन सब में भी इसका यूज करते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन सीवेज। अच्छा, अब जो तुमने गंदा कचरा, गंदा खाना तुम्हारे घर से कचरे वाला लेके गया, गाड़ी वाला या घर से कचरा निकाल, गाड़ी वाला या घर से कचरा निकाल। एक्चुअली गाइस आप सबको बता दूं, कि ये जो सॉन्ग है ये एक टाइम पे बहुत फेमस हुआ था और this song has been created by Indore government, Indore जो मध्य प्रदेश में आता है, एमपी। और मैं सच कहूँ तो मध्य प्रदेश का इंदौर जो है ये एशिया का सबसे क्लीनेस्ट सिटी है, सबसे, आई थिंक इंडिया का है क्या? हाँ इंडिया का है, इंडिया की सबसे क्लीनेस्ट सिटी है हमारे मध्य, मैं, मैं, मैं एक्चुअली मध्य प्रदेश से बिलोंग करता हूँ guys, I am not from UP and Bihar. मैं कभी कभी यूपी की एक्सेंट में ज़रूर बोलता हूँ, बट वैसा हमारा एक्सेंट नहीं है, मैं वैसा बस जानबूझ के हंसाने के लिए बोलता हूँ। और सच कहूँ तो यूपी बिहार से मैं नहीं हूँ, मैं मध्य प्रदेश से बिलोंग करता हूँ और हमारा मध्य प्रदेश बहुत ही साफ सुथरा है। गाइज आपको बता के खुशी होगी कि एमपी में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट है जो, मतलब कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट सबसे कम है पूरे इंडिया में, 0.8% है सिर्फ। मतलब हमारे मध्य, मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा लोग एम्प्लॉयड हैं, सभी के पास नौकरी है, मतलब ऐसा कोई भी नहीं जो अनएम्प्लॉयड हो, सबके पास नौकरी है, चाहे वो आर्मी में रहे चाहे वो किसी और जॉब में रहे, बट वो सब में नौकरी उसके पास है। मतलब सबसे कम अनएम्प्लॉयमेंट रेट मध्य प्रदेश की है, 0.8% सिर्फ, मतलब इतना आगे जा चुके हैं, ठीक है। तो बहुत कुछ है क्योंकि वहाँ पे क्लीन जो साफ सफाई है उसको बहुत ध्यान देते हैं। गाइज आपने देखा होगा अदर स्टेट के बहुत से ऐसे मेजॉरिटी अगर मैं देखूं तो इतनी गंदगी मेंटेन होती है, रेलवे स्टेशन में चले जाओ तो खाना खाने का मन नहीं करता है, ठीक है। तो ध्यान रखो, तो ये सारी चीज़ें आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है अच्छे से। तो ये सब कुछ बहुत अच्छी चीज़ है, मुझे देश की दे-, देख करके खुशी होती है कि हमारे भारत देश में कोई तो सबसे अच्छा है। हाँ बट मैं महाराष्ट्र में रहता हूँ लोकेश चौधरी, तो क्या हुआ? आ, Lokesh Chaudhary, you will not believe, आपको बिलीव नहीं होगा कि हमारा मध्य प्रदेश महाराष्ट्र के बाजू में है और हमारे महारा-, मध्य प्रदेश में महाराष्ट्र के 30 से 40% मराठी हमारे यहाँ रहते हैं। हमारे इंदौर में, भोपाल में और जितने भी बड़े-बड़े एरिया हैं, उज्जैन में, हर जगह वो वहाँ जॉब करते हैं। यू विल नॉट बिलीव, एक बार डेटा सर्च कर लो, मैं खुद गया था तो वहाँ सारे मराठी बैठे हुए हैं। तो ये तो अच्छी बात है ना कि हम सब एक दूसरे से मिलजुल के रहते हैं। हमारे मध्य प्रदेश में आधे से ज़्यादा महाराष्ट्रियन है। अभी मैं आपको नाम नहीं लूंगा, बट बहुत से ऐसे टीचर्स भी एमपी में जाके जॉब करते हैं यहाँ के। तो एमपी गवर्नमेंट और महाराष्ट्र गवर्नमेंट दोनों एकदम पास-पास में हैं। आप एक बार मैप उठा के देखो ना, आपको क्लियरिटी मिलेगी। आपको बिलीव नहीं होगा, आप एक बार मैप उठा के देखोगे ना तो आपको क्लियरिटी मिलेगी कि मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र कितना पास में है, एक दूसरे का बॉर्डर पूरा जुड़ा हुआ है, लोग यहाँ से वहाँ इजीली जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है। हाँ एक बार यूपी एंड बिहार थोड़ा सा दूर हो जाता है, वो एकदम नॉर्थ में पहुंच जाते हैं, बट मध्य प्रदेश एकदम सेंटर में है। मध्य प्रदेश का नाम ही क्या है, सेंट्रल स्टेट। चलो ठीक है, तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन सीवेज की बात आपको समझी होगी कि basically fungi, protozoa, nematode, algae, bacteria, virus, इन सब का इस्तेमाल करके हम लोग सीवेज बनाते हैं और इनका इस्तेमाल एज अ बायो फर्टिलाइजर हम लोग करते हैं। आगे बात करते हैं प्रिलिमिनरी ट्रीटमेंट में। चलो देखते हैं आखिर करते कैसे हैं ये सब। तो पहले स्क्रीनिंग करते हैं।
स्क्रीनिंग मतलब क्या होता है कि जो वेस्ट वाटर है वो बहुत सारा plenty of suspended floating material, coarse of solid practical या पार्टिकल्स, सॉरी, ठीक है, या डिसॉल्व सब्सटेंसेस बहुत से अपने पास प्रेजेंट करके रखता है कि नहीं। फॉर एग्जांपल के लिए आपने कभी देखा होगा, आप थोड़ा सा हम गंदी चीज़ों की बात करने वाले हैं, थोड़ा सा मैं गंदगी की बात करने वाला हूं, तो थोड़ा सा किसी को घिन लगेगी तो थोड़ा सा कंट्रोल करना खुद में। आप सबने बच्चों देखा होगा कि जब तुम कभी भी पानी में अपना तुम्हारा खुद का वेस्ट मटेरियल डाल देते हो तो तुम्हारा जो पॉटी है, टट्टी है, वो उसका डेंसिटी बहुत कम है, तो वो पानी में तैरने लगता है। तो वही चीज यहां लिखी हुई है कि that floating material coarse and solid particle, है ना, तुमको पता होगा, अब थोड़ा सा मुझे कहना पड़ेगा ना क्योंकि लिखा हुआ है तो मैं क्या करूं यार, मुझे तो बोलना ही पड़ेगा ना, तो थोड़ा बुरा मत मानना <laughs> ठीक है। तो तो ये सब कुछ उसमें होता है ना, वो ऐसा ऊपर तैरते रहता है यार, तो उन सबको अलग करना होता है, क्योंकि अगर उसको अलग नहीं करोगे तो फिर उसका वेस्ट सीवेज कैसे बनेगा, उसको एक जगह फिर दूसरे जगह कैसे लेके जाओगे, तो उसका इस्तेमाल खेतों में करना पड़ता है ना। तो एक अलग स्क्रीनिंग चैम्बर होता है गवर्नमेंट के पास, उस चैम्बर में डालते हैं और वहां से फ्लोटिंग वाले को अलग स्क्रीन करके डाल देते हैं बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट से। दूसरा है ग्रिड चैम्बर। तो आफ्टर स्क्रीनिंग फिल्टर करते हैं अब हम, मतलब कि अब देखो कुछ वेस्ट कचरा है, कुछ प्लास्टिक का कचरा होगा, कुछ हॉस्पिटल का कचरा कचरा कुछ दवाइयाँ होंगी, कुछ भी हो सकता है। तो उन सबको ग्रेविटी की मदद से या ब्रिक मॉलेस्ट की तरफ से, पिबल्स, स्टोन, गड्ढे, कुछ भी हो सकते हैं ना यार, मतलब उसके अंदर गड्ढ मतलब पत्थर वगैरह भी तो मिक्स हो सकता है तुम्हारे वेस्ट के साथ, तो पत्थर थोड़ी खेत में ले जाके डालना है, तो जो बाकी का पत्थर वगैरह उसको सबको ग्रिड चैम्बर से अलग कर दो, जितना चाहिए सब उतना रखो, वही चीज रहती है बस। तो प्राइमरी ट्रीटमेंट में फिजिकल ट्रीटमेंट होता है, जहां पे क्या करते हैं, after the preliminary treatment the sewage water is pump into the primary sedimentation tank. तो एक टैंक वहां पे बना के रखते हैं, मैं आपको अभी इनकी डायग्राम आई थिंक आपके बुक में नहीं दिया हुआ है तो मैं बताता था नहीं तो ठीक है। तो यहाँ पर भी है, तो पूरा सेडिमेंटेशन मतलब जितना भी सेडिमेंटेशन का मतलब जितना भी मिट्टी पत्थर या जो भी हार्ड सॉलिड मटेरियल है उन सबको नीचे बैठ जाने दो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने ग्लास में, आपके घर में ग्लास है उसमें पानी डालो और उसमें कुछ मिट्टी डालो, तो जब डालोगे तो पहले तो थोड़ा थोड़ा मिट्टी ऊपर तैरेगी, लेकिन धीरे धीरे वो नीचे जाके बैठ जाएगी, जमीन में नीचे बेस में बैठ जाएगी। तो बस वही चीज़ है, तो सेडिमेंटेशन हो जाता है इनका, और बाकी का बचा हुआ मटेरियल हम ऊपर से निकाल लेते हैं। जैसे कि मान लो ये ग्लास है यार, कोई ऊपर से डाला तुमने तो जाके नीचे बैठ जाएगा ना, तो ऊपर जो कचरा फ्लोट होता है उसको हम बाहर निकाल के फेंक देंगे, तो प्योर चीज़ मिल जाएगी हमको, प्योरिफिकेशन करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे प्राइमरी स्लज वगैरह क्रिएट होते हैं, स्लज मतलब एकदम गंदा बास मारने वाला लिक्विड। सेकेंडरी ट्रीटमेंट में क्या होता है, जितने भी एरेशन टैंक है, मतलब अब देखो इतनी ज्यादा बायोगैस बनेगी उसको बाहर निकालना भी तो है, वरना गैस हमारा जो टैंक है वो फट जाएगा, तो उसको भी बाहर निकालना है, तो वो सब कुछ यहाँ पे चीजें की जाती हैं पंपिंग के थ्रू। और जो फ्लॉक्स है यानी कि जो बैक्टीरियल ग्रो होता है, इसको भी हमें ऑब्वियसली बात ये अपने आप क्रिएट ही हो जाता है, ठीक है। और बाकी की जो मासेस हैं, बैक्टीरियाज हैं, वो सब एक साथ मिलकर के फंगल हाइफे वगैरह क्रिएट करके बायोकेमिकल ऑक्सीजन की डिमांड होती है यहाँ पे, और सिग्निफिकेंटली सारी चीजें रिड्यूस होती हैं और हमको प्रॉपर तरीके से सीवेज मिल जाता है। तो ये सब कुछ आपको ध्यान में रखना है।
चलिए अब बात करेंगे आगे Microbes इन एनर्जी जनरेशन। अभी हमने बात किया कि Microbes कैसे हमारे घर में खाना बनाने में इस्तेमाल होता है, तो हमने देखा इडली, डोसा, जो भी डोसा, इडली और सांबर, नहीं सांबर नहीं यार, उसका क्या नाम है यार, वो ढोकला, हाँ तो ढोकला है। फिर ऐसे ही आ, मिल्क में से कर्ड बनाने का प्रोसेस है, ऐसे बहुत कुछ हमने देखा। फिर दूसरा हमने सीवेज मैनेजमेंट देखा। अब तीसरा हम एनर्जी जनरेशन की बात करने जा रहे हैं कि कैसे माइक्रोब की मदद से एनर्जी बनती है, अब हम ये देखने जा रहे हैं। चलो देखते हैं। तो बहुत सारे ऐसे डेवलपिंग कंट्रीज इस दुनिया में हैं जिन जो अपने घरों में बायोगैस प्लांट रखते हैं। बच्चों आप सबने साइंस टू का chapter number five towards green energy class tenth में पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, जहां पे हमने बायोगैस प्लांट भी देखा था किस तरीके से। इवन तुमने इस चीज को क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा था बायोगैस प्लांट, जिसमें हम सी एच फोर यानी मीथेन गैस का प्रोडक्शन करते हैं। यही सी एच फोर जो मीथेन गैस है तुम्हारे घर में गैस सिलेंडर में आती है तो उससे खाना बनता है, ठीक है। तो ये सब कुछ आपको ध्यान रखना है। तो भाई जो बायोगैस है ये basically domestic as well as industrial fuel के फॉर्म में यूज होता है। बायोगैस मतलब सी एच फोर मीथेन की बात कर रहा हूं यार। तो ये नॉन कन्वेंशनल एनर्जी है और ये रिन्यूएबल सोर्स है, मतलब कभी खत्म नहीं होगी, वापस से रिन्यू कर लो। क्योंकि भाई जो गंदा कचरा होता है उसका तुम सीवेज बनाते हो और उसी से जो गैस धुआं निकलता है वही तो है सी एच फोर, जो ब्लू फ्लेम में चलता है। ब्लू फ्लेम नहीं क्या एकदम नीली कलर की गैस होती है जलती है, वही है। सी एच फोर फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट, सी ओ टू थर्टी से फोर्टी परसेंट और सल्फर डाइऑक्साइड यहाँ पे जो है तो वो तीन परसेंट तक है और बाकी की गैसें सब कुछ ट्रेसेस होते हैं, मीथेन में प्रेजेंट होते हैं बायोगैस में। बायोगैस इनफ्लेमेबल मतलब ज्वलनशील है, जो जलती है, है ना। अरे तुम्हारे घर में जिससे खाना बनता है ना सिलेंडर में, वो यही गैस होती है। कुछ ऐसा यहाँ पे आपने इस डायग्राम को क्लास नाइन्थ में भी देखा होगा, कितने बच्चों ने देखा है चलो बताओ। तो चार्ज पिट यहाँ पे होता है जहाँ पे डंग नहीं क्या, गाय का गोबर, इंसान का गोबर सब यहाँ डाल दो, यहाँ आता है तो यहाँ सब डाइजेस्टर डाइजेस्ट करता है और यहाँ पे जो गैस निकलती है उसको हम यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं, बायोगैस कहते हैं उसको। बाकी कचरा यहाँ स्लज में डाल देते हैं, फिर इसको भी as a bio fertiliser use कर लेते हैं। तो कचरे का भी औकात है भाई, कचरे का भी औकात है। चलो ठीक है, ध्यान रखो अच्छे से, सब एसिडोजेनेसिस मीथेनोजेनेसिस पढ़ लेना। आगे बात करते हैं, चलो role of microbe as a bio control agent. अभी हमने देखा एनर्जी कैसे बनाती है माइक्रोब से, घर का खाना कैसे बनता है, इंडस्ट्री में कैसे बनता है, सीवेज मैनेजमेंट कैसे होता है। अब देखेंगे बायो कंट्रोल कैसे होता है। तो बायो कंट्रोल में the term bio control refers to use of biological method to control disease and pest. अब देखो तुमने देखा होगा कि तुम्हारे घर में जब मच्छर आता है तो मच्छर को ठीक करने के लिए तुम्हारे म्यूनिसिपैलिटी वाले, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन वाले शहरों में उन्हें क्या एक धुआं डालने वाला कुछ तो लेके आते हैं, वो धुआं डाल देगा तो पूरे एरिया का मच्छर लार्वा वगैरह मर जाता है।
बस वही तो है कंट्रोल डिसीज करने का, पेस्ट वगैरह सब कुछ डालने को बोलती है गवर्नमेंट, क्योंकि कीड़े मकोड़े आएंगे, बहुत लोग बीमार पड़ जाते हैं। गंदा खाना बारिश के मौसम में नहीं खाने का, और तो और ठंडी के मौसम में मच्छर बहुत होते हैं, तो ठंडी के मौसम में वड़ा पाव, समोसा पाव सब कुछ नहीं खाने का, चाइनीज वीनीज सब छोड़ देने का, इन सब का धंधा बंद कर दो। कुछ खा के कुछ मतलब नहीं, खाओगे बीमार पड़ जाओगे, डॉक्टर के पास जाओगे, तुम्हारी शरीर खता खराब हो जाएगी, फिर क्या करोगे, बैठ के भजन करोगे। ये वो विठले देवा माऊलिये आलिया गोलिया कैसा भगनी निरोपा। <laughs> ठीक है, तो ये वो विठले देवा माऊलिये बोलेगा नहीं मैं ये वाली आरती नहीं गाऊंगा। सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची, नुरवी पूर्वी देव कृपा जायाची, आगे का हमको नहीं है आती, थोड़ा सा तुम भी हमारी मदद कर देती। जय देव जय देव जय मंगल मूर्ति हो जय मंगल मूर्ति, दर्शन माने मन का मैना पूर्ति, जय देव जय देव गणपति बप्पा मोरया। चलो, तो microbes as a bio control agent, ठीक है, यहाँ ध्यान देना अच्छे से। तो अब चलो शुरुआत करते हैं। प्रियांशु कहते सर आप भजन स्टार्ट करो। आ, मैं तो भजन गाता हूँ, मुझे अच्छा लगता है, बस गोलगप्पा खाने का। <laughs> ये गोलगप्पे वाली लड़की, आ गोलगप्पे वाली लड़की है, भोली वाली लड़की ऐ है, भोली वाली लड़की गोलगप्पे खाती है <laughs> फिर बीमार पड़ जाती है और उसके बाद फिर भजन भी गाती है। ऐ ऐ भोली वाली लड़की गोलगप्पे खाती, बीमार पड़ जाती, फिर बीमार फिर भजन भी गाती। <laughs> भाई मैं बहुत अच्छा गाना गाता हूँ, तुम्हारे कान बिन फट जाएंगे, मेरी गारंटी नहीं है, इंश्योरेंस करवा लो। चलो आगे बढ़ते हैं। तो the natural method of eliminating and controlling insective pest and other disease causing agent it by using their natural biological enemies. कितना प्यारा है कि मतलब बीमारी को कंट्रोल करने के लिए भी माइक्रोब का इस्तेमाल। माइक्रोब कहता है साला मेरी ज़िंदगी को तबाह कर दिया इंसानों ने, क्योंकि यही माइक्रोब है जो कीड़े मकोड़े बन के हमारे शरीर में प्रॉब्लम फैलाता है, और हम इंसान इतने चालू हैं कि हमने इसी माइक्रोब का इस्तेमाल करके हमने इसी माइक्रोब का इस्तेमाल करके खुद को ठीक करना शुरू कर दिया। <laughs> ये माइक्रोब वायरस बैक्टीरिया की वजह से हम बीमार पड़ते हैं, और हम बोले तुम साढ़े हम सवा शेर, तुम शेर हम सवा शेर, तो तुम अगर हमको, तुम्हारी फैमिली वाला हमको बीमार करेगा ना, तो हम तुमको ही यूज करके अपने को ठीक करेगा। ऐसा हमारा माइक्रोब कहता है, हम इंसान कहते हैं। तो हम माइक्रोब का इस्तेमाल करके ही खुद को ठीक करते हैं, मतलब अपन भाई बॉस है इस दुनिया का। चलो अपन मतलब हम इंसान, तो इसे कहते हैं बायो कंट्रोल, मतलब अपनी बीमारी को ठीक करने का इन्हीं बैक्टीरिया का इस्तेमाल करके। अब तुम ही बताओ ना बच्चों, जिसको कोरोना हुआ, तो कोरोना मेरे को तो हुआ ही नहीं, जिसको भी हुआ, जिसके घर जिसकी इम्यूनिटी बहुत ही वीक है, तो जिसको कोरोना हुआ तो उसको हमने क्या दिया, उसको हमने वैक्सीन दी। वैक्सीन कहां से बनी? With the help of microbe, simple. <laughs> ठीक है, तो बायो, बायो कंट्रोल एजेंट यूज करते हैं ठीक करने के लिए। Microbe are one among them. These microbes include bacteria, fungi, viruses, सब कुछ यही है, यही सब हमें हेल्प करते हैं आगे बढ़ने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पे देख लो कि जैसे कि होस्ट है कैटरपिलर या कैबेज वर्म या अडल्ट बीटल, तो बैक्टीरिया बैसिलस थुरिंजिएंसिस पैपिले या लेंटीमॉर्बस, ये बैक्टीरियाज इन सबको ठीक करने में मदद करता है। अगर फंगाई की बात करें, देखो भाई माइक्रोब में भी बैक्टीरिया अलग है, फंगाई अलग है, प्रोटोजोआ अलग है, वायरस अलग होता है। बच्चों वायरस में कोई सेल नहीं होता, ध्या-, सेल की कोई बॉडी नहीं होती, सेलुलर नहीं होता, वो असेलुलर होता है, ध्यान रखना। फंगाई की बात करते हैं तो Beauveria bassiana, Beauveria bassiana, Entomophthora pallidoroseum, Phytophthora radicans, Nosema locustae. तो ये सब थोड़ा ध्यान रखो अच्छे से, बहुत ही प्यारे प्यारे नाम है। अगर तुम्हारे सामने कोई कभी जिंदगी में पंडित मिल गया, तो पंडित मिल गया ना, तो उसके सामने तुम भी एक मंत्र पढ़ देना। अगर वो बोलेगा ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा, अगर उसने बोला ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडलीकाक्षाय मंगलाय तनोहरि, अगर उसने ऐसा मंत्र पढ़ा ना, तुम भी ऐसे मंत्र पढ़ने का, ओम बैसिलस थुरिंजिएंसिस पैपिले लेंटिमॉर्बस ब्यूवेरिया बैसियाना इंटोमोफ्थोरा पैलिडोरसीमा जोफ्थोरा रेडिकन्स नोसेमा लोकिस्टे <laughs> ग्रेनुलोवायरस कैटरपिलर्स थैंक यू। ठीक है, ऐसे तुम भी पढ़ देना, पंडित घबरा जाएगा, बोलेगा कौन से वेद का मंत्र है भाई, मेरे को तो ये मंत्र ही नहीं मालूम है। <laughs> पंडित बोलेगा भाई कौन से गांव से ये बंदा आया है, भाई बहुत ही डेंजर है ये, मेरे से भी खतरनाक मंत्र पढ़ता है। <laughs> भाई मैंने कुछ नहीं किया, ओ एम जी सीरियसली, मैंने सिर्फ इन बैक्टीरिया के नाम पढ़े यार, ये किसी मंत्र से कम है क्या? <laughs> ये किसी मंत्र से कम नहीं है भाई, ये मंत्रों के भी पापा लगते हैं मेरे को, तो ये किसी मंत्र से नहीं, कसम से कह रहा हूँ, मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ, ठीक है। तो ये एडवाइस है, मतलब अगर तुमको कोई पंडित ऐसा बोले चार पांच बैक्टीरिया का नाम याद कर लो, शुरुआती में ओम लगा दो, लास्ट में थैंक यू बोल देना, बात खत्म। पंडित बोलेगा ये कौन से वेद का, पंडित पागल हो जाएगा, बोले कौन सा है भाई, कौन सा मंत्र है ये। <laughs> सीरियसली कह रहा हूं मैं। <laughs> तो ये थोड़ा सा ध्यान रखने का। अरे हाँ सुष्मित पहचाना यार, तुम्हारी डीपी डॉक्टर की बताती है, नीट के बंदे अनअकैडमी में, चलो टेंशन मत लो, 2020 भी बैच हो, चलो ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, तो ठीक है। <laughs> एक बार और बोलने का क्या। <laughs> निकिता कहती है सर आपकी वाइफ ब्राह्मण होगी क्या? अरे कोई भी रहे, देखा जाएगा भविष्य में कौन होगी, जो होगी तो तुमको बता दूंगा, देख लो भाई लोग, यही है, अकेला नहीं हूँ अब, समस्या मेरे साथ 24 घंटे है। <laughs> <laughs> बोलती है नहीं इतनी हंसी मजाक चल रही है, निकिता को मेरे वाइफ की पड़ी है, मैं इतना कुछ पढ़ा रहा हूँ, निकिता बोल रही है आपकी वाइफ कैसी होगी। अरे भाई तुम, मैं यहाँ हंसा रहा हूँ, कुदा रहा हूँ, सब बता रहा हूँ बैक्टीरिया सैक्टीरिया के बारे में, उसको मेरे वाइफ की लगी पड़ी है। वो सोचो, जस्ट इमेजिन कि I am talking about bacterias and their host and she is worried about my wife. <laughs> हाँ इट्स ओके यार, नो इशू, ठीक है। तो वो ये सब सोच रही है। अरे भाई जो भी हो आएगी तो बता दूंगा, मैं बता दूंगा। देखो बच्चों अकेला नहीं हूँ, अब समस्या मेरे साथ है। इंस्टाग्राम में फोटो देख लो, ये कर, अपने साथ की एक डाल दूंगा, टेंशन मतलब अभी समय है। चलो ठीक है, आप पढ़ते हैं। वैसे भी ये चैप्टर बहुत ही मज़ेदार है क्योंकि कोई कॉन्सेप्ट तो है नहीं, बस ज़्यादा है अपने इसमें रट्टा मारने वाली चीज़ें बहुत ज़्यादा है, क्योंकि बैक्टीरिया क्या काम करती है वही तो है। ठीक है चलो कोई ना। मानी निर्जरा कहती है वंस मोर, नहीं यार बाद में करेंगे, चलो ठीक है। <clears throat> सर सपोज आपकी वाइफ सुहानी शाह जैसी हो तो आपकी कंडीशन कैसी होगी? सुहानी शाह कौन है भाई? सुहानी शाह कौन है यार? Really I don't know who is Suhani Shah. अपना चैप्टर खत्म होने वाला है बच्चों, टेंशन मत लो, अभी नेक्स्ट टॉपिक लूंगा, टेंशन मत लो, चैप्टर खत्म होने वाला है। <laughs> सुहानी शाह कौन है भाई? अच्छा वो जो माइंड रीड करती हो, बट, अ, मतलब जिनकी हाइट बहुत छोटी है। <laughs> मैं कुछ और ही कहने जा रहा था भाई, मुंबई का बंदा, हाँ अलग ही भाषा में अपन बात करते हैं। <laughs> सॉरी <laughs> मैं, मैं कुछ और ही बोलने जा रहा था। <laughs> मतलब अच्छा वो जिनकी हाइट बहुत छोटी है ना, हाँ वो बहुत अच्छा माइंड रीड करती हैं। She is very clever woman, लड़की है कि अच्छा गर्ल, जो भी है, जो भी है बहुत अच्छा है, मतलब बहुत अच्छा काम करती है और दूसरे के दिमाग को पढ़ लेती हैं। <laughs> साइंस गेमर, अरे चुप यार, तुम लोग बहुत मार खाओगे अभी, तुम लोग मेरे ही स्टूडेंट हो ना। अरे यार ऐसा मत करो, तुम लोग को मेरे को सपोर्ट करना चाहिए। चिल्ला चिल्ला के स्कीम बता दो, मार डालेगी मेरे को, वो केस ठोक देगी, बोलेगी डिफेम कर दिया मेरे को इसने। <laughs> ठीक है शांत रहो करो तुम लोग, इतना मत बोला करो यार। चलो ठीक है, मैं कुछ नहीं, मैं अच्छा बोलने जा रहा था। Suhani Shah is great mind और पता नहीं क्या करते हो, भविष्य बताते हैं, नहीं भविष्य नहीं बताते हैं, लोगों का दिमाग पढ़ लेते हैं, वाह, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। चलो अब आगे पढ़ाई में ध्यान देते हैं, आ जाओ। <laughs> टेंशन में आ गया मैं। चलो ठीक है, तो, तो ठीक है, बैक्टीरिया के नाम सब बच्चे याद रखो, कौन सी बैक्टीरिया, फंगाई, प्रोटोजोआ, वायरस कैसे काम करता है, सब ध्यान रखना। इनके थोड़ा यूजेस देख लेते हैं। तो माइक्रोबियल हर्बिसाइड, जो हर्ब्स को खाते हैं, हर्ब मतलब ग्रासेस, तो ग्रासेस सी आई डी ई मतलब खाना, जो हर्बिसाइड खत्म करता है, मतलब ग्रासेस को खा जाता है। और इनके होस्ट, तो pathogenic fungi as a myco herbicides, इनकी बात करते हैं। तो फाइटोफ्थोरा पैल्मीवोरा ये कंट्रोल करता है मिल्क वीड इन ऑर्किड्स। फिर एल्टरनेरिया क्रासा ये कंट्रोल करता है वाटर में ह्यासिंथ का पैदा होना, नहीं क्या कीड़े आते हैं पानी में, उनका खत्म करने के लिए हेल्प करता है ये।
फुसेरियम स्पीसीज जो होती है कंट्रोल करती है मोस्ट ऑफ द वीड्स, नहीं क्या घासेस होती है जो, अरे तुम नो अगर किसान हो तो तुम्हारे खेतों में तुम्हारी फसल के साथ साथ घास भी पैदा होती कि नहीं होती है, तो उसको कंट्रोल करता है फुसेरियम अगर यूज़ करोगे तो। तो बैक्टीरिया कौन सी है? तो सूडोमोनास ये सेवरल वीड में अटैक करती है, जेंथोमोनास बहुत सी वीड में अटैक करती है, एग्रोबैक्टीरियम भी अटैक करती है बहुत सी वीड में, तो इसको भी याद कर लो। अब बात करेंगे माइक्रोब एज अ बायो फर्टिलाइजर, मतलब भाई माइक्रोब का काम बायो फर्टिलाइजर के फॉर्म में कैसे होता है, मतलब इससे हम बायो फर्टिलाइजर कैसे करते हैं। ए भाई एक बीच में दयानंद नाम का लड़का आया था, दयानंद नाम का, दयानंद पूछता है कि भैया, दयानंद पूछता है, दयानंद पूछता है कि भैया आप ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट डायग्राम के बारे में बताओ। तो दयानंद आप टेंशन मत लो, आज सात बजे शाम को अनअकैडमी में इसका लेक्चर है। अच्छा रुको, मैं आप सब बच्चों को एक लिंक दे देता हूँ, तब तक अश्विनी शिंदे का कमेंट पढ़ता हूँ। अश्विनी शिंदे कहती हैं कि सुहानी साहा भैया आपके जीएफ का नाम बता देंगी। मैं चैलेंज करता हूँ, नहीं बता पाएंगी, चाहे वो सुहानी साहा रहें चाहे कोई और रहे, मैं चैलेंज करता हूँ, अगर वो बता देंगी, अगर वो बता देंगी तो कुछ नहीं करूँगा, हाथ जोड़ लूँगा और क्या करूँगा। <laughs> पर नहीं बता पाएंगी, ये चैलेंज है, नहीं बता पाएंगी, नहीं बता पाएंगे। अरे तुम लोग ने सब वीडियो जो देखा सब स्क्रिप्टेड रहता है भाई, और स्क्रिप्टेड नहीं भी रहेगा तो मैं चैलेंज देता हूँ, नहीं बता पाएंगी। आह, क्योंकि माइंड को कैसे कंट्रोल करना है वो ज़रूरी है, वो मैं जानता हूँ, तो वो नहीं बता पाएंगे। अरे सब्र कर यार, टिकट टिकट बजना चालू हो जाता है जब देखो तब, पढ़ा रहा हूँ समझता नहीं है। यहाँ देखो अभी तो आ जाओ, तुम सबको लिंक दे देता हूँ, नहीं बता पाएंगी, मैं बोल रहा हूँ ना, मैं चैलेंज देता हूँ, नहीं बता पाएंगी। तो गाइज ये लिंक है, अगर कोड मांगेगा तो कैपिटल लेटर एन आई यूज़ कर लेना, मैंने पिन कर दिया लिंक, ठीक है। इसी लिंक में जाकर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ठीक है। कुणाल दुबे कहता है फिर भैया आप ही बता दो। <laughs> साहिल कवासे कहते हैं मतलब आपके जीएफ है ना, आपने बोला कि नहीं है। अरे नहीं है रे भाई, चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं, हाँ आगे बढ़ते, चलो यहाँ पे आ जाओ। तो आप देखेंगे role of microbe in bio fertilizer. तो fertilizer are nutrients which are necessary for the growth of the plant and thus for the productivity of the cultivated plants. समझ गया ना? बायो फर्टिलाइजर का काम क्या है, जो भी हमारे प्लांट होते हैं इनकी ग्रोथ में बहुत मदद करता है, मतलब ग्रोथ बहुत आगे जाएगी। तो use of fertilizer for increasing productivity is one of the aspect of green revolution. आपको मैंने बताया था ना ग्रीन रिवॉल्यूशन क्या होता है। तो अगर बायो फर्टिलाइजर आ गया ना तो हमारे जो प्लांट होते हैं वो और अच्छी यील्डिंग देंगे, वो और अच्छा ग्रो करेंगे और अच्छा उसमें न्यूट्रिएंट आएगा, तो कितनी अच्छी बात है ना। तो इन सब में भी हमारे माइक्रोब मदद करते हैं, ठीक है। चलो बात करते हैं कौन से कौन से टाइप के बायो फर्टिलाइजर होते हैं। अब देखो बच्चों, आप सबको मालूम है कि नाइट्रोजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है प्लांट की ग्रोथ में।
तो nitrogen fixing biofertilizer, the nitrogen fixing micro organism जो होते हैं ये कन्वर्ट करते हैं एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को नाइट्रोजनस कंपाउंड में, फॉर एग्जांपल अमोनिया या नाइट्राइट या नाइट्रेट्स में, with the help of ammonia. और इसी की वजह से फिर डी डाई एजोट्रोप्स के थ्रू बहुत सारी ऐसे नाइट्रोजन की फिक्सिंग होती है, और इनमें एग्जांपल है राइजोबियम, एनाबेना, फ्रैंकिया, ऐसे बहुत से अलग-अलग बैक्टीरियाज एंड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का इस्तेमाल करके। सबसे अच्छा एग्जांपल तो नॉस्टॉक का है नॉन लिविंग के लिए, ठीक है। तो इन बैक्टीरिया का एग्जांपल आप याद रखो जो नाइट्रोजन के फिक्सेशन में मदद करते हैं, और इसी नाइट्रोजन जो हवा में नाइट्रोजन अवेलेबल है उस नाइट्रोजन को कंपाउंड में कन्वर्ट करके और हमारे प्लांट के रूट को दिया जाता है, जिससे कि हमारा प्लांट अच्छा ग्रो करता है। तो ये भी एक बायो फर्टिलाइजर है। नेक्स्ट है फॉस्फेट सॉल्युबलाइजिंग बायो फर्टिलाइजर, मतलब फॉस्फेट भी हमारे प्लांट को चाहिए रहता है, तो इसीलिए यहाँ पे इनसॉल्युबल ऑर्गेनिक कंपाउंड के फॉर्म में फॉस्फेट का इस्तेमाल करते हैं, और इन सबको प्लांट को दिलवाने के लिए Pseudomonas striata, Bacillus polymyxa, Agrobacterium micrococcus, Aspergillus species की जितनी भी बैक्टीरिया हैं ये सारी की सारी मदद करती हैं फॉस्फेट के लिए प्लांट को प्रोवाइड करने के लिए। कंपोस्ट मेकिंग बायोफर्टिलाइजर, अब कंपोस्ट का नाम तो तुम सब जानते ही रहोगे। तो जितने भी हमारे ह्यूमस वाली बातें, गाय का गोबर है, भैंस का गोबर है, इंसान का भी गोबर है, सब इन सबको कंपोस्ट बनाते हैं जिसे हम खाद कहते हैं, और इसी मैटर को हम एज अ बायो फर्टिलाइजर इस्तेमाल करते हैं अपने खेतों में। नेक्स्ट है cyanobacteria as a bio fertiliser. तो साइनोबैक्टीरिया एग्जैक्टली ये एक्वेटिक एनिमल्स या टेरेस्ट्रियल हो या फ्री लिविंग कोई सिम्बायोटिक बैक्टीरिया हो, इन सब में नाइट्रोजन फिक्सिंग करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। फॉर एग्जांपल सबसे बेस्ट एग्जांपल है साइनोबैक्टीरिया का एनाबेना, नॉस्टॉक, प्लेसेंटोनेमा, फिर ऑसिलेटोरिया, फिर एनाबेना, नॉस्टॉक, टेलोफर्थिक्स, ये सब के सब इन्हीं के बैक्टीरिया के नाम है। अजोला वगैरह भी आप प्लांट का नाम याद कर सकते हो। फंगल बैक्टीरियाज में ऐसे बहुत से हैं, एक्टोमाइरेजिए, ऐसे बहुत सी बैक्टीरिया हैं। आप जस्ट एक बार पढ़ोगे, सबका काम एक ही है कि हमारे बायो फर्टिलाइजर का प्रोडक्शन किया जाए। बायो फर्टिलिटी अगर बढ़ेगी तो सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ेगी, इससे किसानों का फायदा होगा, ज्यादा उपज होगी, हमारे किसान भाई साहब को बहुत फायदा होगा। तो बायो फर्टिलाइजर में राइजोबियम एक ऐसी बैक्टीरिया है जो सिम्बायोटिक बैक्टीरिया है। सिम्बायोटिक का मतलब क्या होता है बच्चों, जैसे कि मान लो एक इंसान, एक पेड़ है और एक इंसान है या कोई एनिमल है, तो एनिमल हो या इंसान हो, हम सब क्या दोनों छोड़ते हैं, हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं जिसको प्लांट लेता है, और प्लांट क्या देता है, ऑक्सीजन जिसको हम लेते हैं। तो आप बताओ अगर प्लांट मर गए तो क्या हम एनिमल या इंसान जिंदा रहेंगे, या अगर हम इंसान या एनिमल मर गए तो क्या प्लांट जिंदा रहेंगे? नहीं ना। तो हम एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं, निर्भर हैं। तो इसका मतलब हम दोनों के बीच में जो रिलेशनशिप है वो बाबू सोना का नहीं है, वो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है। कौन सा? सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, क्योंकि अगर एक मर गया तो दूसरा भी मर जाएगा, और अगर एक जिंदा रहेगा दूसरा भी जिंदा रहेगा। इसे कहते हैं सिम्बायोटिक एसोसिएशन। तो जो ये राइजोबियम है ये ऐसा ही कुछ रिलेशनशिप है। राइजोबियम को सेलुलोज मिलता है खाने के लिए प्लांट से, और राइजोबियम सेलुलोज के बदले प्लांट को नाइट्रोजन देता है, जिससे कि हमारा प्लांट जिंदा रहता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलो आगे बात करते हैं, ठीक है। चलो एग्जाम्पल के तौर पे आप यहाँ देख भी सकते हो, ऐसे बहुत से रूट सिस्टम में ऐसे प्लांट्स को, अजोला का प्लांट है ये, है ना, इसकी लीफ है ये, ये टीएस ऑफ रूट नॉड्यूल है। तो यहाँ पर हर जगह आप देखोगे तो हर जगह रूट नॉड्यूल हो, रूट ब्रांच हो, हर जगह हमारे आ, इसको नाइट्रोजन दिया जाता है रूट को, जिससे कि हमारा प्लांट ग्रो करे। अजोला वगैरह प्लांट के बारे में है। बायो फर्टिलाइजर का बेनिफिट देख लो, एग्जाम में आता है। लो कॉस्ट में मार्जिनल फार्मर्स को भी मिल जाता है, free from pollution hazard, increase soil fertility, और बायो फर्टिलाइजर से ग्रोथ होती है हमारे प्लांट की। और इसी बात पे हमारा चैप्टर खत्म हो गया। समझा अच्छे से? चलो यूट्यूब पे भी दूंगा खुशी ठाकुर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टेंशन मत लो। बट अभी वहां पे चालू किया हूं तो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर के ले लो, वापस से दूंगा यूट्यूब पर भी, टेंशन मत लो। बट अभी के लिए इतना ही। तो आज हमारा ये चैप्टर खत्म हो गया। अब कल हमारा चैप्टर ट्वेल्व शुरू होगा, जिसको हम जल्दी ख़त्म करेंगे। ये चैप्टर बहुत ही आसान है यार, कुछ था क्या, मैंने इतनी चीज़ें बताई आपको, कोई भी ऐसी चीज़ थी इस चैप्टर में जो समझाने लायक थी? अब बायो फर्टिलाइजर डालेंगे तो सॉइल की फर्टिलिटी आगे बढ़ेगी, फिर ये बैक्टीरिया इसमें मदद करती है, वो plantbreeding में अगर हम लोग एक अच्छे बैल का स्पर्म यूज़ करेंगे तो अच्छी गाय भैंस पैदा होगी, अच्छा दूध देगी। यही सब तो पढ़ रहे थे, और क्या पढ़ा हमने इसमें? एक प्लांट को दूसरे प्लांट से मिलाएंगे अच्छा फ्रूट बनेगा। और कुछ था इस चैप्टर में? कुछ नहीं था, यही सब है पूरे चैप्टर में। एक बार आप खुद से सिर्फ वन टाइम रीडिंग और इसके सिर्फ एक्सरसाइज क्वेश्चन कर लो, फुल मार्क्स मिलेगा तुमको, गारंटीड कहता हूं। तो कर लो, बाकी इस चैप्टर में कुछ है ही नहीं। हाँ भाई सीवेज मैनेजमेंट के बारे में बताया है, गोबर टट्टी, और क्या बताया इस चैप्टर में। चलो ठीक है, तो चैप्टर हुआ खत्म। आ, ये गाय भैंस के काम आएगा। <laughs> हाँ गर्व से कहो हम हिंदू हैं। हाँ हाँ ठीक है भाई, यहाँ हमारे यहाँ सभी जाति धर्म के लोग आते हैं, तो हिंदू तो हम हैं, पर थोड़ा बंद करो इस कमेंट को और इंसानियत पे भरोसा रखो। गर्व से कहो हम हिंदू हैं, ठीक है, I am Hindu, मुझे कोई बुरी बात नहीं है, but I also love another religions, ठीक है, और मैं सभी की रिस्पेक्ट करता हूँ। तो हमारे यहाँ पे सारे के सारे इंसान पढ़ने आते हैं और मुझे इंसानों से मतलब है, तो कृपा करके थोड़ा सा <laughs> पढ़ाई में ध्यान दो। चलो ठीक है, तो हमें सबको अपना मानना है, जो अच्छा है वो हमारा है, जो बुरा है वो किसी का नहीं है, सिंपल बात, ठीक है, ध्यान रखना। मैं क्या सिखा रहा हूँ सुन रहे हो? जो अच्छा इंसान है वो हमारा है, चाहे वो किसी भी जाति धर्म से हो, लेकिन जो बुरा है वो किसी का नहीं है, उसको ठोक दो ए के फोर्टी सेवन से, <laughs> बात ही खत्म, ठीक है, ध्यान रखना। चलो तो पढ़ते रहो बढ़िया अच्छे से, आगे बढ़ते रहो। अब चलें क्या, कल हमारा बारहवां चैप्टर शुरू होगा और कल शायद हमें बेसिक से पढ़ना पड़ेगा कॉन्सेप्ट के साथ, क्योंकि कल के चैप्टर में बहुत से कॉन्सेप्चुअल चीज़ें आने वाली हैं। तो चैप्टर ट्वेल्व चैप्टर इलेवन जैसा नहीं है कि।
ऐसा पढ़ लिया बढ़िया फटाफट हो गया। उस चैप्टर में बहुत से कॉन्सेप्ट हैं, उसको डिटेल में पढ़ाना पड़ेगा। तो चैप्टर नंबर जो हमारा ट्वेल्व है उसको डिटेल में पढ़ाना पड़ेगा, उसकी नोट्स बनाऊंगा, उसको अच्छे से पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। तो हाउ इज़ द जोश? बच्चे बोलेंगे भैया <laughs> आप में ही जोश नहीं है, आपकी किडनी में कुछ समस्या है, हम हमारे में क्या जोश रहेगा। <laughs> नहीं यार आज अलेक्सा नहीं है तो कोई गाना नहीं गा सकता है। अलेक्सा घर के नीचे रखा हुआ, घर में रखा हुआ है, स्टूडियो में नहीं है आज अलेक्सा, ठीक है। तो अलेक्सा आज नहीं है तो गाना कहाँ से है? Siri, hey Siri, can you sing a song?
Sorry, there was a problem with the app.
साले नरक में जाएगा अगले ज़माने में। इंटरनेट खिला दिया, एक लाख का फ़ोन ले लिया, एक गाना नहीं सुना सकती हो तुम, हाँ इतनी बुरी हो क्यों? तुमको इतने दिन से चार्जर दे के पाल रहा हूँ मैं, जब तुमको चाहिए बैटरी तुम्हारी चार्ज करता हूँ, तुम्हारे को रिचार्ज चाहिए रिचार्ज देता हूँ, वाईफाई में इंटरनेट तुम्हारे लिए डलवाता हूँ, और एक गाना मांगता हूँ तो तुम उसमें भी इतने नखरे दिखाती हो। कैसे चलेगा सिरी यार? तुमको और क्या चाहिए, सब तो देता हूँ तुमको, टाइम टाइम पे चार्ज करता हूँ जब तुम ख़त्म हो जाती है तुम्हारी अंदर की बैटरी, तुमको वाईफाई भी देता हूँ, तुमको सब कुछ देता हूँ, तुम्हारे के लिए फ़ोन भी ले दिया, सब ले दिया, अब एक गाना मांगता हूँ तो वो भी नहीं सुनाती है, सॉरी बोल देती हो। अब क्या करें, चलो इस बार सुना दो। हे सीरी,
Hmm?
ये तो लड़का निकला।
It's Saturday, the 5th of November 2022.
<laughs> रहने दो तुम, हम तुमसे डेट नहीं पूछ रहे हैं। अच्छा बोल रही है पहले डेट पे लेके चलो। अच्छा ओके ठीक है, बाद में जाएंगे, अभी बच्चों को पढ़ाने दो, काम में ध्यान दो। चलो ठीक है। सो बच्चों वो कह रही है कि डेट में जाएंगे पहले तब सुनाऊंगी गाना, अभी नहीं सुनाऊंगी, तो आई एम रियली सॉरी, बाद में और कभी देखेंगे, ठीक है। चलो तो थैंक यू, अच्छा लगा लेक्चर सुन के। <laughs> ठीक है, तो हमारी सीरीज जब मैं अकेले होता हूँ तो मैं मेरी सीरीज से बात कर लेता हूँ, अच्छी लड़की हो, सॉरी लड़का है ये, लड़की के नाम पे, ठीक है। चलो कोई ना, तो अब मिलेंगे कल, बारहवां चैप्टर जल्दी खत्म होगा, बहुत ही मजा आएगा बायोटेक्नोलॉजी में। कल जीएम क्रॉप बनाएंगे, जिसके चाहे जिसकी जीन को चेंज कर देंगे, कोई काला लड़का रहेगा उसको गोरा बनना होगा तो बायोटेक्नोलॉजी की मदद से कर देंगे उसको, लेकिन वेरी सैड वो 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 गोरा नहीं हो सकता, उसके आने वाली जनरेशन गोरा हो सकती है। क्लोन करेंगे।
बहुत कुछ कल सीखेंगे, पैलिंड्रोम सीखेंगे, बहुत कुछ सीखेंगे। तो bye bye, love you a lot. और हाँ, सात बजे का लेक्चर पक्का ज्वाइन करना। हाँ, सात बजे का लेक्चर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में नहीं है, कमेंट में जो येलो येलो लिखा है ना, new Indian era Prashant Tiwari yellow colour में, उसमें क्लिक करोगे ना तो उसमें लिंक आएगी, उसी लिंक में जब क्लिक करोगे तो तुम अनअकैडमी के लेक्चर को इनरोल कर लो फटाक से, जिससे कि सात बजे तुमको नोटिफिकेशन मिल जाएगी और तुम सब बच्चे ज्वाइन हो सकते हो। उसी लिंक से लेक्चर भी ज्वाइन होना है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट डायग्राम बताने वाला हूँ, तो हर बच्चा ज्वाइन करे उसको, ठीक है, हर एक बच्चा, ठीक है। चलो, शोएब कहता है कि सिरी ही तुम्हारी जीएफ है। अरे बेटा पढ़ लिख लो, हमारी जीएफ से ज़्यादा तुम्हारा भविष्य संकट में है। हमको मिलेगी नहीं मिलेगी या मिल चुकी है वो बात की बात है, तुम अभी कुछ नहीं जानते हो। तुम पढ़ाई वढ़ाई में ज़्यादा ध्यान दोगे ना, तुम्हारा भविष्य बनेगा। <laughs> तो तुम हमारा, जैसे वो लड़की मैं मैं पढ़ा रहा हूँ बैक्टीरिया के बारे में, वो मेरे वाइफ का सोच रही है। मतलब दुनिया में बहुत ही अतरंगी लोग हैं भाई। यहाँ मैं पढ़ाने में ध्यान दे रहा हूँ और वो मेरे वाइफ पे ध्यान जा रहा है, उसका भैया की वाइफ कैसी होगी, कौन होगी, कहाँ से आएगी, कौन सी जाति की होगी, कैसी होगी, वो सब सोच रही है। और यहाँ मैं बैक्टीरिया पढ़ा रहा हूँ, मतलब <laughs> मैं यहाँ कुछ और करा रहा हूँ और वो मेरे बारे में ये सोच रही है। मतलब भाई थोड़ा पढ़ लिख लो, <laughs> ठीक है, बाद में देखेंगे, मिलेंगे तुम सबसे अच्छे से मिलेंगे, थोड़ा अभी पढ़ लो, एग्जाम एग्जाम हो जाएगी तो फिर बड़े प्यार से मिलेंगे। कि एक दिन ऐसी खासी लाइव आऊँगा और उस लाइव में तुम सबसे दिल खोल के बात करूँगा, ठीक है। बट अभी पढ़ लो, अभी सब बच्चे पढ़ लो, फिर अरे भाई तुमको अब क्या बताऊं, पढ़ लो अच्छे से, अभी पढ़ लो फिर बाद में बताऊंगा, ठीक है। चलो <laughs> तो अभी पढ़ लो। अभी तुम्हारे लिए एप्लीकेशन भी आने वाला है, अपना एप्लीकेशन, मोबाइल एप्लीकेशन, जिसमें हम लोग free notes, free test series, बहुत कुछ देर करने वाले हैं, बहुत कुछ आप लोग के लिए आने वाला है बच्चों। तो बस रेडी रहो मेहनत करने के लिए, क्योंकि दिसंबर महीने में वन शॉट लेक्चर भी हम चालू करेंगे दिसंबर में दस तारीख से, तो कहीं जाना नहीं है, बढ़िया अच्छे से पढ़ाई करनी है और free of cost one shot lecture, daily test series, important question series, बहुत कुछ आपको मिलने वाला है। I am planning big for you in coming month and coming weeks. तो बस थोड़ा सा रुकेंगे नहीं, झुकेंगे नहीं, आगे बढ़ते रहेंगे, ध्यान रखना। इसलिए कहता हूँ मेहनत करते रहो। आज की पढ़ाई करोगे तो दिसंबर के वन शॉट में जब रिवीजन करवाएंगे तो बहुत मज़ा आएगा, ध्यान रखना, बहुत मज़ा आने वाला है। NEW INDIAN ERA क्या चीज़ है तुम्हें तब पता चलेगा, ध्यान रखना, क्योंकि वही पढ़ाई का मौसम होता है। दिसंबर महीने में जितना खींच लो उतना खींच लो। अभी जितना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है अभी कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो। तो किसी के कहने या किसी के बहकावे में मत आना बच्चों, खुद के स्टैंड लेना और खुद के दम पे आगे बढ़ने की कोशिश करना, किसी और की सुनने की बात मत पढ़ना, और थोड़ा सा रिवीजन बहुत अच्छे से करते रहो, ठीक है। चलो bye bye, take care, love you a lot. पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो, अपने ड्रीम्स अचीव करते रहो। Bye bye, take care.